Dear students, welcome back. मुझे बहुत खुशी है कि मेरे स्टूडेंट जो मेरे साथ 2018 से बने हुए हैं, जब ये चैनल शुरू हुआ था, अब वो MA Political Science में एडमिशन ले रहे हैं। मैं उनको हेल्प कर पा रहा हूं एक ग्रेट डिमांड पे। मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी क्योंकि इतने सारी चीजें मैंने अपने हाथ में ले रखी है, UGC-NET से लेकर के एमए एंट्रेंस एग्जाम, लेकिन फिर भी आ, मैं कोशिश कर रहा हूं MA Political Science के सिलेबस को कुछ को कवर करने की तो जरूर, जिससे कि आपको एक जो इनर्शिया होती है, आपको मोमेंटम मिले और फिर तो आप जो है खुद ही अपना रास्ता ढूंढ लेंगे। आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं POLITICAL THEORY, जो सेमेस्टर वन की फर्स्ट जो है एक तरह से ये थीम है और कोर थीम है, उसके मायने जानेंगे, Nature और जो डिबेट है POLITICAL THEORY पे, डायकोटमी एंड डिबेट, उस पे चर्चा करेंगे। और ये जो है वेल रिसर्च एक तरह का आर्टिकल आपको पता है, एक तरह का एक क्रिएशन है, और ये केवल जो है MA Political Science के लिए ही नहीं बल्कि UGC-NET और Competitive Exams के लिए भी इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि मुझे पता है कि क्या पूछा जाएगा इस थीम से, तो मैं जगह जगह मैंने वो फैक्ट भी दिया, आपको बताते भी चलेंगे। ऑफकोर्स ये वीडियो थोड़ा लंबा होगा, आपको पता है, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि आप इसको एक online lecture की तरह मानेंगे जैसे आपके प्रोफेसर देते हैं करीब एक घंटे के आसपास का। So let us begin Political Theory, meaning, nature and debate. Dear students, इससे पहले कि हम डिस्कशन शुरू करें, एक दो डिस्क्लेमर। आपको पता होगा मैं हमेशा कहता हूं कुछ बातें जो पूरे वीडियो के लिए लागू होती हैं। एक की चूंकि आप एमए के अब स्टूडेंट हो गए हैं, आप मेरे साथ बने हुए हैं पिछले तीन वर्षों से, मोस्ट ऑफ यू जो न्यू स्टूडेंट है उनका welcome है। आप समझते हैं कि मैं क्या कहना चाहता हूं। हमारे बीच में एक, ऑफ कोर्स आपने मेरा फेस भी नहीं देखा हो, फिर भी हम लोगों की जो है एक तरह की वेवलेंथ जो है मैच करने लगी है, इसलिए मैं थोड़ी तेजी से चलूंगा, जिससे कि मैं इसको दो पार्ट में बनाना चाहता था, लेकिन मैं कोशिश करूंगा एक पार्ट में ही थोड़ा लंबा वीडियो बने लेकिन खत्म हो जाए। सो एक्सक्यूज मी कि यदि मैं थोड़ा फास्ट जा रहा हूं, आप उसको एक दो बार और देख लीजिएगा। न्यू स्टूडेंट के लिए मैं कह रहा हूं, मेरे ओल्ड स्टूडेंट समझ जाएंगे मैं क्या कहना चाहता हूं। एक तरह का ये थ्रेड होगा जिसको पकड़ के आप और ज्यादा इस पर रिफ्लेक्ट कर सकते हैं, सोच सकते हैं इस टॉपिक पे। आप अब एमए के स्टूडेंट हैं, मैं दूसरी बात दोहरा रहा हूं। दूसरा यह है कि चूंकि आप में से अधिकतर UGC-NET का एग्जाम देंगे और देना चाहिए, तो मेरी कोशिश ये होगी, क्योंकि मुझे अब पता है कि UGC-NET में क्या रिक्वायरमेंट है, तो मैं आपको ये पढ़ाते हुए ये भी बताऊंगा कि कहाँ UGC-NET में इससे क्वेश्चन आ सकते हैं। कुछ फैक्ट भी मैं इसमें बीच-बीच में इंसर्ट करता जाऊंगा, तो आपको इससे डबली फायदा होगा, और जो लोग केवल UGC-NET के लिए देख रहे हैं उसको भी इससे काफी फायदा होगा। सो let us begin. सबसे पहले हम डिस्कशन शुरू करते हैं कि थ्योरी के मायने क्या हैं, क्योंकि POLITICAL THEORY बेसिकली एक थ्योरी है। तो ये वर्ड जो है ग्रीक वर्ड से, थ्योरिया से ओरिजिनेट करता है, इसका जो रूट वर्ड है।
और थ्योरी का जो मीनिंग होता है, जो ये कन्नोट करता है, इंप्लाई करता है, वो एक प्रकार का वेल फोकस्ड मेंटल लुक है, या आप डीप कंटेम्पलेशन, मतलब जैसे कि योगी जो है वो एकदम डीप कंटेम्पलेशन हमारे साधु महात्मा करते थे वर्षों तक बैठ के, तो उनको ज्ञान की प्राप्ति होती थी। तो उस टाइप का डीप कंटेम्पलेशन है, जैसे कि बोधि वृक्ष के नीचे गौतम बुद्ध ने किया तो उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। तो उस टाइप का जब आप डीप जो है कंटेम्पलेट करते हैं, माइंड को जो है आप बिल्कुल एकाग्रचित करते हैं और किसी चीज के बारे में बहुत सोचते हैं, तो उससे निकलता है। ऑफ कोर्स ये इसका जो है रूट है, मतलब इसको सुनने से तो आपको लगेगा कि थ्योरी बिल्कुल फिलोसॉफिकल इंडेवर है, ये फिलोसफी है एक तरह से, एकदम वो नॉलेज जो प्लेटो कहते हैं कि वो ज्ञान की चक्षु जिससे आपको इंटेलिजिबल वर्ल्ड दिखने लगता है। लेकिन बाद में आप देखेंगे कि इसमें कितनी चीजें जुड़ जाती हैं। और ये क्वेश्चन जो है UGC-NET में पूछा गया है कि ये किसका रूट वर्ड क्या है, ये भी पूछा गया है कि इसका मीनिंग क्या होता है। तो ये आपको UGC-NET के लिए भी इंपॉर्टेंट है। थ्योरी का दूसरा एक तरह से देखिए कि ये एक जनरलाइज्ड स्टेटमेंट है, मतलब स्टेटमेंट मतलब जैसे कि सूरज पूरब में उगता है, एक स्टेटमेंट है, एजर्शन जिसको आप बोलते हैं, प्रोपोजिशन भी कहते हैं, जनरलाइज्ड है। इसका मतलब क्या है कि वो समय काल के सीमा से जो है वो परे है, जनरलाइज्ड है, मतलब कि वो हर समय लागू होने लायक है, हर परिस्थिति में, हर काल में, हर परिवेश में लागू होने के का, काबिल उसको माना जाता है, जनरलाइज्ड स्टेटमेंट है। और उसको एक रिलायबल नॉलेज या ऑब्जेक्टिव ट्रूथ की तरह प्रस्तुत किया जाता है। ये कहना कि ये ऑब्जेक्टिव ट्रूथ है, रिलायबल नॉलेज है, ये तो बिल्कुल डिबेटेबल है, लेकिन जो थ्योरिटिशियन होता है वो उसको उस ढंग से प्रेजेंट करता है कि ये रिलायबल नॉलेज है। जैसे कि न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन, तो वो रिलायबल नॉलेज है जो नेचुरल वर्ल्ड का एक फैक्ट है जिसको कि आपको जानना चाहिए, ये ट्रुथ है। It's like that. Theory means a proposition और सेट ऑफ प्रपोजिशंस। मैंने बताया कि प्रपोजिशन, स्टेटमेंट, हाइपोथेसिस एक ही तरह की बातें हैं। डिजाइन टू एक्सप्लेन समथिंग, तो इसमें आप देखिए वर्ड है एक्सप्लेन, मतलब एक्सप्लेनेटरी कैपेबिलिटी इसमें होती है, किसी चीज को विवेचना करना, एक्सप्लेन करना, उसको समझाना। And reference to data, with reference to data और interrelation not directly observed और नॉट अदरवाइज मैनिफेस्ट। अब ये देखिए, ये आर्नोल्ड ब्रेक्ट ने इसको कहा था, जिन्होंने काफी चीजें POLITICAL THEORY पे लिखी हैं। उन्होंने बुक में व्हाट इज थ्योरी में उन्होंने कहा था। आपको एमए में जो है काफी जो नेम है वो भी देना चाहिए, रेफरेंस देना चाहिए, इसलिए मैं बार बार देता जा रहा हूँ। अंडर ग्रेजुएट में वो ज्यादा जरूरत नहीं होती है। तो अर्नोल्ड ब्रेक्ट का ये कहना जरा समझने की कोशिश कीजिए कि पहले तो ये एक प्रोपोजिशन है, सेट ऑफ प्रोपोजिशन है, ये भी आप जोड़ सकते हैं कि वो लॉजिकली कंसिस्टेंट होता है, वो as a reliable knowledge present किया था जो मैंने यहाँ कहा। लेकिन यहाँ पे आकर के आप देखिए कैसे ये डेटा से जुड़ने लगता है ब्रेक्ट के अनुसार। ये जो स्टेटमेंट है ये जस्ट कंटेम्पलेशन नहीं है कि आपने आंख बंद किया और दो मतलब साल तक सोचते रहे और you came out with a theory. No, it is with reference to data, observation, जिसको कि आपने जो है पैटर्न उसमें ढूंढा है, उसको क्लासिफाई किया है और उस पैटर्न से आपने कुछ इंटर रिलेशन देखा है जो नॉर्मली किसी को नहीं दिखेगा। यही ये कहना चाहते हैं और आर्नल्ड ब्रेक्ट। तो यहाँ पे वो थोड़ा सा डेटा ऑब्जर्वेशन इंपेरिकल फैक्ट से जुड़ने लगता है थ्योरी, जो एक प्रपोजिशन के फॉर्म में होता है। थ्योरी इसीलिए ये कहा जा सकता है कि थ्योरी जो है कॉम्बिनेशन है बोथ साइंस और फिलॉसफी का। फिलॉसफी ये वाला है कंटेम्पलेशन, और साइंस है जब आप किसी चीज को ऑब्जर्व करते हैं, डेटा जुटाते हैं, उसका पैटर्न देखते हैं, उस पैटर्न से आप कुछ जो है कॉजल रिलेशन निकालने की कोशिश करते हैं, कुछ एक्सप्लेन करते हैं। यहाँ साइंस है, तो साइंस और फिलॉसफी दोनों का मिक्सचर जो है थ्योरी है। अब आइए कि POLITICAL THEORY के मायने क्या हैं। आ, कुछ डेफिनेशंस इसमें काफी मैंने लिए हैं थिंकर्स के, जैसे सबाइन का यदि आप लीजिए, जिन्होंने कि हिस्ट्री ऑफ POLITICAL THEORY लिखा था 1973 में, सब आपको याद रखना चाहिए, इनका ईयर भी याद रखना चाहिए UGC-NET के लिए। तो सबाइन ने ये कहा कि political theory is a disciplined investigation of political problem. अब मैंने अंडरलाइन भी किया है, तो एक तरह समझिए कि ये ऑफ कोर्स ये थ्योरी से निकल के POLITICAL THEORY हो गया, तो जो फिनोमिना या जो थिंग इसमें स्टडी किया जाएगा उसका नेचर पॉलिटिकल होगा, और political problems, political issues, political arrangement, political order, इसकी ही जो है वो इसमें जो है स्टडी होगी। वो उसका डिसिप्लिन्ड इन्वेस्टिगेशन है, ऐसा हैफाजार्ड नहीं, डिसिप्लिन इन्वेस्टिगेशन है। आप जरा से इसको गौर कीजिए वर्ड को, इन्वेस्टिगेशन थ्योरी, POLITICAL THEORY। यदि हम डेविड हेल्ड का लें, उन्होंने POLITICAL THEORY टुडे में 1991 में लिखा। हेल्ड जो है POLITICAL THEORY पे भी उन्होंने बहुत कुछ लिखा है, और कंटेम्प्रेरी जो ग्लोबलाइज ग्लोबलाइजेशन है और ग्लोबल POLITICS, उस पर भी हेल्ड के बहुत व्यूज हैं। तो हेल्ड के अनुसार से it is a network of concepts. अब यहाँ पे देखिए कॉन्सेप्ट का नेटवर्क, आपको नेटवर्क ऑफ कॉन्सेप्ट मैंने एग्जामिनेशन गाइड में बताया था कैसे आप नेटवर्क बना सकते हैं कॉन्सेप्ट का। It's a network of concept and generalization, वही same generalization about political life involving ideas, assumptions and statements about the nature, purpose and key features of the government. अब ये स्कोप पे जा रहे हैं, किसके बारे में ये जो है नेटवर्क ऑफ कॉन्सेप्ट है या आइडिया, एजम्पशन और स्टेटमेंट है about the key features of government, state and society, about the political capabilities of human being. तो आप देखिए किस तरह से ये ह्यूमनिस्टिक की तरफ जा रहा है, ह्यूमन बीइंग कैसे अपने को ऑर्गेनाइज करते हैं इन फॉर्म ऑफ स्टेट या पॉलिटिकल कम्युनिटी, उससे कैसे गवर्नमेंट निकलती है, उसके क्या फीचर होते हैं, और उसके पहले कैसे वो सोसाइटी बनती है, मतलब कि एक इंडिविजुअल, फिर family, community, society and then state. तो इस तरह की उसकी जो एक जनरलाइज्ड जो idea, assumption and statement in the form of network of concept and generalization, ये हेल्ड का कहना है।
यदि आप ब्लोहेन कर लीजिए तो ये कहते हैं कि POLITICAL THEORY is an explanation. अब यहाँ एक्सप्लेनेटरी कैपेबिलिटी की बात हो रही है, is an explanation of what politics is all about. यदि कोई आपको बताए कि POLITICS क्या है, a general understanding of the political world, आप पॉलिटिकल वर्ल्ड की एक जनरल अंडरस्टैंडिंग डेवलप करते हैं और एक kind of frame of reference या पर्सपेक्टिव आपको देता है POLITICS को समझने का, यही POLITICAL THEORY है। यदि हम ब्रेक्ट का लें, अभी जस्ट आर्नोल्ड ब्रेक्ट का हमने पिछले स्लाइड में भी देखा, उनके अनुसार से POLITICAL THEORY by identifying the identifying the immediate and the potential problem of the political life of the society. अब यहाँ पे डायग्नोसिस की बात है, जैसे एक फिजिशियन डायग्नोस करता है आपका बीमारी, उसी तरह से POLITICAL THEORY डायग्नोज करती है कि समस्या क्या है पॉलिटिकल लाइफ ऑफ सोसाइटी में, और वो आपको जो है हेल्प करती है इसी उसको सॉल्व करने में। इसलिए ब्रेक्ट कहते हैं it is a important weapon in our struggle for the advancement of humanity. तो ह्यूमैनिटी यदि आगे बढ़ती है तो POLITICAL THEORY उसको हेल्प करता है, क्योंकि वो डायग्नोज करता है सोशल एलिमेंट का, सोशियो पॉलिटिकल एलिमेंट का, और उसका सॉल्यूशन भी बताता है। एक तरह से प्रॉब्लम सॉल्विंग जो है ये टूल है या इंस्ट्रूमेंट है। देन POLITICAL SCIENCE डिक्शनरी ने बहुत लंबा चौड़ा डेफिनेशन दिया, उसका एक पार्ट मैं केवल यहाँ दे रहा हूँ, ए बॉडी ऑफ थॉट, यहाँ समझिए, a body of thought that seeks to evaluate. अब यहाँ इवैल्यूएटिव है, मतलब आप अच्छा है बुरा है, पॉलिटिकल अरेंजमेंट ऑर्डर उसको इवैल्यूएट भी करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं, प्रेडिक्ट भी करते हैं पॉलिटिकल फिनोमेना को। तो आप इवैल्यूएट करते हैं political phenomena, explain and predict through a body of thought as a sub field of POLITICAL SCIENCE. अब ये उतर क्या आता है कि POLITICAL SCIENCE का एक सब फील्ड है, it is concerned with political ideas, values, concepts and the explanation and prediction of political behaviour. तो हर जगह वही आता है कि ये इवैल्यूएटिव है, एक्सप्लेनेटरी है, प्रेडिक्टिव कैपेबिलिटी है, और ये थोड़ा बहुत साइंटिफिक भी है, थोड़ा बहुत फिलोसॉफिकल भी है POLITICAL THEORY, और ये एक, एक तरह का जो है एक स्टेटमेंट या प्रपोजिशन के फॉर्म में एक रिलायबल नॉलेज जो है पॉलिटिकल फिनोमेना या socio political arrangement and order के बारे में आपको बताता है, पॉलिटिकल वर्ल्ड के बारे में एक रिलायबल नॉलेज स्टेटमेंट या प्रोपोजिशन के फॉर्म में बताता है, वो POLITICAL THEORY है। तो यदि इसको हम एक समराइज करें तो it is a POLITICAL THEORY is a systematic reflection, मतलब देख रहे हैं ना डिसिप्लिन इन्वेस्टिगेशन, तो उसी का दूसरा फॉर्म है कि systematic reflection in the form of logically consistent proposition. Proposition कैसे हैं जो लॉजिकली कंसिस्टेंट है on a class of political phenomena, मतलब रेंज ऑफ पॉलिटिकल फिनोमेना पे इस तरह के प्रपोजिशन है जो सिस्टमेटिक रिफ्लेक्शन से निकले हैं, and it is presented as reliable knowledge. It is generally based on facts and observation, यहाँ ये साइंस आ जाता है, has explanatory and predictive capabilities and involves generalization and value judgment. ये इवैल्यूएटिव है, मतलब कि यहाँ पे कहीं ना कहीं नॉर्मेटिव जजमेंट पिक्चर में आता है, ये कोई वैल्यू न्यूट्रल नहीं है, जस्ट लाइक नेचुरल साइंस। यहाँ आता है कि क्या अच्छा है क्या बुरा है, क्या होना चाहिए, कैसा आइडियल सोसाइटी होनी चाहिए, आइडियल स्टेट कैसा होना चाहिए, ये चीज नहीं होना चाहिए, POLITICS में ऐसा नहीं होना चाहिए, जो वैल्यू जजमेंटल है वो भी आ जाती है। और जनरलाइजेशन तो है ही, तभी ये जो है रिलायबल नॉलेज के फॉर्म में प्रेस की जाती है। जनरलाइजेशन का ये भी मतलब होता है कि ये समय काल के सीमा से जो है परे है, मतलब ट्रांसडेंटल है, ये अमेरिका से लेके और टिम्बकटू तक जो है ये लागू हो सकता है, किसी भी समय में लागू हो सकता है। So this is all about political theory. यदि हम इसका Nature देखें, अब देखिए Nature, फीचर, कैरेक्टरिस्टिक, ये सब एक ही बातें हैं, आप इसको और एक्सप्लेन कर सकते हैं। जैसे सबाइन का यदि हम लें तो उन्होंने बहुत सबसे इंपॉर्टेंट बात कही थी कि इसमें थ्री टाइप ऑफ एलिमेंट्स होते हैं POLITICAL THEORY में, किसी भी POLITICAL THEORY में फैक्टर उन्होंने कहा था। फर्स्ट है फैक्चुअल, मतलब ये फैक्ट ऑब्जर्वेशन पे बेस्ड होना चाहिए, तभी तो वो साइंटिफिक होगा, मतलब POLITICAL SCIENCE होगा। देन दूसरा, इसमें सब कुछ ना कुछ कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप एस्टैब्लिश होना चाहिए बिटवीन वेरिएबल्स, मतलब ये होगा तो ये होगा, मतलब यदि सोशल अनरेस्ट होगा तो रिवॉल्यूशन होगा, मतलब इकोनॉमिक स्टैग्नेशन होगा, लोग भूखों मरेंगे तो रिवॉल्यूशन होगा, मतलब कि कॉजल रिलेशनशिप इसमें कहीं ना कहीं होना चाहिए। और ये जो है वैल्यूशनल होना चाहिए, मतलब वैल्यू से परे नहीं हो सकता है। जो इसमें जितने भी जो नॉर्मेटिव वैल्यू है, जस्टिस, लिबर्टी, इक्वलिटी, राइट्स, ये ये सब वैल्यू जो है वो इसमें अंतर्निहित है। यहाँ पे आकर के ये वैल्यू जजमेंटल हो जाता है। तो आप जरा सा समझिए कि ये कितना अलग है इससे, फैक्ट एंड वैल्यू। तो फैक्ट वैल्यू एक तरह का सिंथेसिस होना चाहिए और कॉजल रिलेशनशिप भी स्टैब्लिश करना चाहिए। कॉजल रिलेशनशिप से ही, रिलेशनशिप से ही POLITICAL THEORY की एक्सप्लेनेटरी कैपेबिलिटी निकलती है और प्रेडिक्टिव कैपेबिलिटी निकलती है, जो आपने पिछले स्लाइड में देखा। तो ये तीन फैक्टर, और ये जो है UGC-NET में पूछा गया है कि सबाइन ने जो कहा है ये कौन-कौन से तीन फैक्टर हैं, तो ये आप याद कर लीजिए। Then it involves generalization, explanatory, it is explanatory क्योंकि कॉजल रिलेशनशिप है, इवेल्युएटिव है क्योंकि वैल्यूएशनल है, it claims to present reliable knowledge और ट्रूथ, मतलब ये ऑब्जेक्टिव ट्रूथ को क्लेम करता है। ये तो बहुत डिबेटेबल है कि क्या ट्रूथ है, पोस्ट मॉडर्निज्म में कुछ भी ट्रूथ नहीं है, लेकिन ये क्लेम करता है कि ये रिलायबल नॉलेज को प्रेजेंट करता है या ऑब्जेक्टिव ट्रूथ को। और इसमें कुछ ना कुछ प्रेडिक्टिव कैपेबिलिटी होती है, ये फ्यूचर को प्रेडिक्ट करने की कोशिश करता है। अगेन ये डिबेटेबल है कितना ये प्रेडिक्ट कर पाता है। आपने ये भी देखा कि ये डायग्नोज भी करता है कि क्या सोशल एलिमेंट है या सोशियो पॉलिटिकल अरेंजमेंट ऑर्डर में क्या बुराई है और उसको कैसे सॉल्व किया जाए। तो ये सब इसके जो है फीचर हैं या कैपेबिलिटीज हैं। देन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो मैं इस पूरे वीडियो में आपको समझाना चाहता हूं कि POLITICAL THEORY आपको कई बार आपको इवन अभी जबकि आपने तीन साल पढ़ लिया है अंडर ग्रेजुएट, आपको लगता होगा POLITICAL THEORY तो POLITICAL SCIENCE का बिल्कुल एक अभिन्न पार्ट है और POLITICAL SCIENCE में जो थ्योराइजेशन होती है वो POLITICAL THEORY है, लेकिन ऐसा है नहीं। अगेन अब ये, ये, ये बात है कि किसी वर्ड को क्या आप मीनिंग असाइन करते हैं। यदि आप किसी POLITICAL SCIENCE के विद्वान से POLITICAL THEORY क्या है पूछे तो उसकी पहले तो भ्रुकुटी तन जाएगी, मतलब फ्राउन हो जाएगा, और वो थोड़ा सा डिस्पैरेजिंगली बोलेगा, अरे वो तो बहुत ही normative philosophical type of approach है, बेसिकली वो साइंस है नहीं, वो स्पेकुलेटिव है। तो आपको लगेगा ये क्या बात कर रहा है, POLITICAL SCIENCE का थ्योरी मतलब एक्सपर्ट होते हुए ये POLITICAL THEORY के बारे में ऐसी बातें कर, क्यों कर सकता है? उसका कारण समझिए। अब मैं जो बताना चाह रहा हूँ, POLITICAL THEORY जमाने से जो है उसकी जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, मतलब वो जो झुका हुआ जो है ना, वो थोड़ा इधर झुका हुआ है, किधर झुका हुआ है, ये मतलब नॉर्मेटिविज्म की तरफ झुका हुआ है, मतलब फिलोसफिकल अप्रोच की तरफ झुका हुआ है प्लेटो के जमाने से। वो ज्यादा जो है एक तरह का स्पेकुलेटिव या फिलोसफिकल या कहिए कि डीप कंटेम्पलेशन जो थ्योरिया में आता है उससे जुड़ा हुआ है, फिलोसफिकल अप्रोच है, ए, ए, एक तरह का जो है abstract reasoning, pure reasoning, a priori rational approach, वो उससे जुड़ा हुआ है। और यदि उसको आप फिलोसफी की, पॉलिटिकल फिलोसफी और POLITICAL THEORY आप एक तरह समझिए कि कई सेंचुरीज तक POLITICAL THEORY और पॉलिटिकल फिलोसफी को सिनोनिमसली यूज किया जाता था। POLITICAL SCIENCE जो सब्जेक्ट है वो मात्र 100 साल पहले आया है, और POLITICAL THEORY या पॉलिटिकल फिलोसफी तो हजारों साल से है, प्लेटो के समय 2400 साल से है। तो जब POLITICAL SCIENCE आया तब प्रॉब्लम हुई कि POLITICAL THEORY या पॉलिटिकल फिलोसफी को कहाँ रखा जाए, क्योंकि साइंस का मायने ही यही था कि कोई चीज जो साइंटिफिक हो, फैक्ट ऑब्जर्वेशन पे बेस्ड हो, उसमें टेस्टेबल हाइपोथेसिस हो, जैसे नेचुरल साइंस के थ्योरी होते हैं उस टाइप का थ्योरी बनाया जाए, इसको फॉल्सिफाई किया जा सके, जो कार्ल पॉपर ने कहा, तब यहाँ पे प्रॉब्लम शुरू हो गई। तो POLITICAL THEORY जो है वो ज्यादा नॉर्मेटिव है, लेस इंपेरिकल है, ज्यादा फिलोसॉफिकल है, ज्यादा कंटेम्पलेटिव है, ज्यादा एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग और थॉट में जाता है, ज्यादा क्वालिटेटिव और इंटरप्रेटिव है देन क्वांटिटेटिव एंड एक्सप्लेनेटरी है, और ज्यादा ह्यूमनिस्टिक है देन साइंटिफिक है। ह्यूमनिस्टिक मतलब कि ह्यूमन को सेंटर में रख करके ह्यूमन की जो प्रॉब्लम है वो कैसे जुड़ता है सोसाइटी बनाने के लिए, पॉलिटिकल कम्युनिटी, उस पे ज्यादा है rather than science of politics समझने का। साइंस मतलब साइंस ऑफ POLITICS क्या है, जैसे जैसे पॉलिटिकल बिहेवियर, एक्टर कैसे बिहेव करते हैं, वोट कैसे देते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज कैसे होते हैं, किस तरह से इंटरेस्ट और POWER का डोमिनेशन चलता है ग्रुप में, ये सब जो है उसको फैक्ट ऑब्जर्वेशन से समझने के बजाय ज्यादा जो ह्यूमन, ह्यूमन का जो अरेंजमेंट है in form of community, society या even family and then state government, उसकी क्या सोशियो पॉलिटिकल अरेंजमेंट का क्या नेचर होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, गुड कम्युनिटी कैसे होनी चाहिए, आइडियल स्टेट कैसा होना चाहिए, इन सब पे फोकस इसका ज्यादा ह्यूमनिस्टिक है।
देन तो ये चीज यदि आप समझ लेंगे तो आप समझिए कि इस थीम को आपने क्रैक कर लिया कि POLITICAL THEORY ज्यादा पॉलिटिकल फिलोसफी है, POLITICAL SCIENCE से इसका अनईजी टाइप का रिलेशन है जो कि बहुत न्यू काइंड ऑफ सब्जेक्ट है। आप POLITICAL SCIENCE के स्टूडेंट हैं, आप समझिए, जहां पे कि साइंस ऑफ POLITICS डेवलप करने की कोशिश की गई मॉडर्न वर्ल्ड में, लेकिन पॉलिटिकल फिलोसफी 2400 साल 2500 साल पुराना इतिहास है जो बहुत ज्यादा philosophy, analytical philosophy, interpretive, qualitative approach and deep contemplation से जुड़ा हुआ है। एक तरह का फिलोसॉफिकल और नॉर्मेटिव अप्रोच है वो। इसीलिए थ्योरी का, POLITICAL THEORY का बहुत ही एक तरह का बहुत डिस्प्यूटेड या अनईजी रिलेशन है, कंटेंसस आप वर्ड आप समझ सकते हैं, अनईजी कह, कह लीजिए, रिलेशन है साइंस के साथ यानी POLITICAL SCIENCE के साथ, हिस्ट्री के साथ आगे हम लोग देखेंगे, और फिलोसफी के साथ। ये तीनों को थोड़ा हम डिटेल में हम लोग देखेंगे आगे। देन ये बहुत सारे डाइकोटमीज को फेस करता है। आपको याद है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में पॉलिसी एडमिनिस्ट्रेशन डाइकोटमी, उसी तरह प्राइवेट पब्लिक डाइकोटमी, तो पर्सनल पॉलिटिकल डाइकोटमी, इस तरह का डाइकोटमी आप लोगों ने देखा। उसी तरह से POLITICAL THEORY भी बहुत सारे डाइकोटमीज को देखता, झेलता है और वो उसका डिबेट बन जाता है जो आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। एक तो ये झेलता है यूनिवर्सलिज्म वर्सेस रिलेटिविज्म, मतलब कि क्या जो, जो जितने भी पॉलिटिकल वैल्यूज या नॉर्म्स हैं like justice, rights, equality, liberty, ये क्या इसके फिक्स्ड मीनिंग है? क्या वही मीनिंग है जो वेस्टर्न पॉलिटिकल थिंकर ने कहा है? क्या पूरी दुनिया पे वो लागू होता है और एक ही तरीके से रियलाइज किया सकता है कि इन शब्दों का मीनिंग जो है कल्चर डिपेंडेंट है और अलग-अलग तरीके से हर सोसाइटी इन वैल्यूज को रियलाइज करती है? ये डिबेट जो है इसको हम लोग आगे और देखेंगे। नॉर्मेटिव वर्सेस इंपेरिकल का डिबेट तो बहुत पुराना है, जब से मतलब POLITICAL SCIENCE आई है तब से, जब ये ज्यादा इंपेरिकल होने लगी। इस पे तो पूरा मैंने एक वीडियो बनाया है, लेकिन इसको भी थोड़ा सा हम लोग देखेंगे। और तीसरा आप कह सकते हैं classical versus modern political theory, इसमें भी डाइकोटमी क्रिएट करने की कोशिश की गई और है भी, उसमें कंटेम्प्रेरी भी जुड़ जाता है। देन POLITICAL THEORY जो है मल्टी डिसिप्लिनरी है, ये इकोनॉमिक्स से बहुत ज्यादा लेता है। आजकल तो पॉलिटिकल इकोनॉमी जो है बहुत इंपॉर्टेंट हो गई, रैशनल चॉइस थ्योरी याद कीजिए, और हर्बर्ट साइमन जो कि थे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के थिंकर और इकोनॉमी में उनको नोबेल प्राइज मिलता है, और बहुत सारे इकोनॉमिस्ट जो हैं लाइक अमर्त्य सेन एंड ऑल, वो बहुत बड़े पॉलिटिकल थिंकर माने जाते हैं, एरोज एंड ऑल। तो इकोनॉमिक्स से काफी लेता है। सोशियोलॉजी से तो इतना ज्यादा POLITICAL SCIENCE प्रभावित हुआ है। पॉलिटिकल सोशियोलॉजी एक धारा बही है टलकट पार्सन से लेके और अगस्ट कॉम्टे एंड जितने सोशियोलॉजिस्ट आप सोच सकते हैं, डरखाइम है, वेबर है, वेबर का आप समझिए कितना ज्यादा, मार्क्स भी जो है एक तरह के सोशियोलॉजी थे, तो, तो वेबर, डरखाइम, मार्क्स, ये सब, सब जो है सोशियोलॉजिस्ट रहे हैं। तो सोशियोलॉजी से काफी, एंथ्रोपोलॉजी से काफी POLITICAL THEORY प्रभावित होती है, कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी से पर्टिकुलरली, और बहुत सारे साइकोलॉजी से साइको एनालिसिस की गई है, इवन अब तो जेनेटिक्स से और कई कई टेक्नोलॉजी और कई कई इवन इवन आपको पता है कि हॉब्स ने अपनी जो थ्योरी बनाई वो फिजिक्स के लॉ ऑफ मोशन पे बनाई। इवन इस तरह के साइंस को बहुत सारे थिंकर्स ने यूज किया। एक समय में साइंटिस्ट और पॉलिटिकल थिंकर एक ही जैसे बिहेव करते थे, राने डाका को आप याद कीजिए। तो मल्टी डिसिप्लिनरी है, इसमें कोई शक नहीं है। इसका बाउंड्री जो है हर हर डिसिप्लिन में घुसता है। इसके अलावा इसके मल्टीपल सोर्सेज हैं, जैसा मैंने कहा कई जगह से ये लेता है नॉलेज, और कोई इसकी डोमिनेंट मेथोडोलॉजी नहीं है। ठीक है, आप कह सकते हैं कि इंपेरिकल जो मेथोडोलॉजी लाइक लॉजिकल पॉजिटिविज्म है, या आप बिहेवियरल अप्रोच है, सिस्टम अप्रोच विभाग है, लेकिन कई कई इसके मेथोडोलॉजी हैं। हिस्टोरिकल अप्रोच है, नॉर्मेटिव अप्रोच है, इंपेरिकल अप्रोच है, कई तरह के अप्रोच आप इसमें देख सकते हैं और कई मेथड आप इसमें देख सकते हैं, कोई एक खास डोमिनेंट नहीं है। इन सब का निचोड़ क्या निकलता है कि POLITICAL THEORY को एक कोर आइडेंटिटी ये लैक करता है, बहुत ज्यादा एमॉर्फस है, ये सब कुछ है, मतलब इसमें सोशियोलॉजी भी है, साइकोलॉजी भी है, एंथ्रोपोलॉजी भी है, इकोनॉमिक्स भी है, ये इसका कोई अपना डोमिनेंट मेथोडोलॉजी नहीं है कोर, तो इससे थोड़ा सा इसकी आइडेंटिटी जो है वो हेजी हो जाती है, फजी हो जाती है। ये एक तरह का वेवर करते रहता है, मतलब झूलता रहता है बिटवीन पॉलिटिकल फिलोसफी और POLITICAL SCIENCE. अब मैं समझ रहा हूं कि यदि आप मेरे स्टूडेंट हैं तो आप इन दोनों में ठीक से डिफरेंस समझ लीजिए, political science versus political philosophy. ये जो है बहुत ज्यादा नॉर्मेटिव है, कंटेम्पलेटिव है, क्वालिटेटिव है, इंटरप्रेटिव है, ये बहुत ज्यादा इंपेरिकल है, साइंटिफिक क्लेम करता है, डेटा ऑब्जर्वेशन पे बेस्ड है, काउजल है, एक्सप्लेनेटरी है, लाइक that. तो ये, और POLITICAL SCIENCE जो है साइंस ऑफ POLITICS बनाने की कवायद है, और पॉलिटिकल फिलोसफी जो कि एंशिएंट काल से चला आ रहा है कि एक डीप रिफ्लेक्शन है to know the truth, truth of the political world. Political theory जो है ज्यादा पॉलिटिकल फिलोसफी से मैच करती है, और POLITICAL SCIENCE के साथ इसका थोड़ा अनईजी रिलेशनशिप है, आगे हम लोग देखेंगे। So this is the nature of political theory. I hope कि इसमें फुल क्वेश्चन आप बना सकते हैं इस स्लाइड के बेसिस पे। अब जो है जैसा मैंने आपको बताया कि तीन जल्दी जल्दी हम लोग देखेंगे POLITICAL THEORY का नाता जो है POLITICAL SCIENCE से कैसा, हिस्ट्री से कैसा और फिलोसफी से कैसा। सबसे पहले देखिए POLITICAL SCIENCE, तो मैं बहुत चीज रिपीट करूंगा इसमें कि POLITICAL SCIENCE जो है ना वो साइंस ऑफ POLITICS ढूंढने की कवायद है, जो कि मात्र 100 साल पहले बनी, जबकि अमेरिका में खास करके और यूरोप में पॉलिटिकल, पॉलिटिकल को साइंस के रूप में पढ़ाई की शुरुआत हुई। तो यहाँ पे ह्यूमैनिटी से निकल के सोशल साइंस ये कहा गया, और ये जमाना वो था जहां पे कि साइंस जो है बहुत बड़ा एक बड़ी एक ताकत के रूप में उभरी थी नॉलेज और ट्रूथ को जानने के लिए। तो उसमें ये था कि इवन जो है सोसाइटी या सोशल अरेंजमेंट या सोशल फिनोमेना का भी स्टडी हम साइंटिफिक वे में कर सकते हैं। जैसे हम लैब में टेस्ट करते हैं नेचुरल फिनोमेना को, नेचुरल जो, जो सबस्टेंस है या नेचुरल जो थिंग्स है, उसी तरह से हम सोसाइटी के भी फीचर फिनोमेना को, सोशल फिनोमेना को हम स्टडी कर सकते हैं लेबोरेटरी में, ह्यूमन लेबोरेटरी में, और उसी तरह से टेस्टेबल हाइपोथेसिस डेवलप कर सकते हैं। इसीलिए POLITICAL SCIENCE बना।
तो political science imply true scientific study of politics. इसका मायने क्या होता है कि आप यूनिवर्सली एक्सेप्टेड प्रिंसिपल बनाइए जो देश काल समय सीमा से परे हो, हर जगह वो लागू हो। कॉजल रिलेशनशिप एस्टैब्लिश कीजिए, मतलब कॉज एंड इफेक्ट, मतलब पहले आप फैक्ट ऑब्जर्वेशन लाइए, उसको जो है आप कैटेगराइज कीजिए, क्लासीफाई कीजिए, फिर उसमें पैटर्न ढूंढिए और फिर उससे कॉजल रिलेशन वेरिएबल्स के बीच में निकालिए, एंड then उसके बेसिस पे आप टेस्टेबल हाइपोथेसिस बनाइए जिसको कि साइंस के जैसा साइंटिफिक हाइपोथेसिस के साथ फॉल्सिफाई किया जा सके, जो कार्ल पॉपर ने कहा। मैं दूसरी बार कह रहा हूं, political theory adopts more humanistic approach, जबकि इसके कंपैरिजन में जैसा मैंने आपको बताया कि क्या ह्यूमनिस्टिक है ये तो बहुत ठीक से डिफाइन नहीं है, लेकिन मतलब आप कह सकते हैं कि ह्यूमन को सेंटर में रह के वो कैसे जो है वो एक इंडिविजुअल कैसे फैमिली बनाता है, कैसे सोसाइटी कम्युनिटी, कैसे पॉलिटिकल कम्युनिटी बनाता है, जो स्टेट के रूप में रिप्रेजेंट होती है, वो गवर्नमेंट उसका सॉवरेनिटी को वो एक तरह से धारण करता है। ये सारी चीजें जो हैं वो उस उसको ह्यूमनिस्टिक अप्रोच कहते हैं, and it is tilted more towards humanities than towards science. तो ये लिबरल आर्ट है, मतलब आप कह सकते हैं कि आ, नहीं ये तो POLITICAL SCIENCE हम पढ़ते हैं, लेकिन यदि आप थ्योरी लीजिएगा तो वो ज्यादा ज्यादा ह्यूमैनिटीज की तरफ तरफ है, मतलब लिबरल आर्ट की तरफ है, लेस टुवर्ड्स साइंस है, more humanities less science, more philosophy than science. Unlike science, political theory involves value judgment. और क्यों ये साइंस से थोड़ा अलग है और फिलोसफी से करीब? क्योंकि ये वैल्यू जजमेंट इंक्लूड करता है या नॉर्मेटिव जजमेंट इसमें जो है बसा हुआ। ये क्वेश्चन भी आपको पूछा जा सकता है कैसे। देखिए, value judgment of both the observer and the actor, that is subject, make this dispassionate and neutral observation impossible. ये मैं क्या कहना चाहता हूं समझिए। जैसे मान लीजिए कि एंथ्रोपोलॉजी में होती है कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी, इसको इथनोग्राफी कहते हैं, कि कोई एक वेस्टर्न इंग्लैंड का कोई जो है एंथ्रोपोलॉजिस्ट जो है वो अफ्रीका में जो है किसी ट्राइबल को एकदम उसके बीच में रह करके छह महीना रहता है, ऑब्जर्व करता है कि वो लोग कैसे ग्रुप में सोसाइटी कैसे बनाते हैं, कम्युनिटी कैसे अपना ट्राइबल चीफ चुनते हैं। मान लीजिए उस पर वो रिसर्च कर रहा है, इथनोग्राफिक रिसर्च बोलते हैं। अब इसमें आप देखिएगा तो ये ना, ये वैसे तो वो बहुत डिस्पैशनेट वे में, न्यूट्रल वे में जो है समझने की कोशिश करता है ट्राइबल के लाइफ कल्चर को, लेकिन क्या ऐसा हो पाता है? नहीं, क्योंकि वहां उसकी जो वो जो देख रहा होता है वो किस चश्मे से देखता है, वो अपने कल्चर, अपने वैल्यू, अपने वर्ल्ड व्यू के चश्मे से देखता है। उसको यदि मान लीजिए ट्राइबल बच्चे खेल रहे हैं, एक बच्चा गिर पड़ा और कोई बच्चा उसको उठाने नहीं आया, तो वो किस देखेगा कि ये बच्चे लोग जो बड़े स्वार्थी हैं, वो नहीं देख रहा है। लेकिन हो सकता है कि उस कल्चर में उसका कुछ दूसरा मीनिंग हो, तो वो जो समझ रहा है, जो चीजें देख रहा है, वो वो अपने कल्चर से देख रहा है, आपका चश्मा ही अलग है तो आपको अलग चीज दिखेगा। वहां पे उसके क्या मायने हैं वो आपको कभी समझ में नहीं आएगा। तो आपकी वैल्यू, ऑब्जर्वर की वैल्यू, वर्ल्ड व्यू और कल्चर उसके आड़े आ जाता है, और जिन लोगों को ऑब्जर्व कर रहा है उनकी वैल्यू, उनकी कल्चरल जो वर्ल्ड व्यू है और वो कैसे दुनिया को देखते हैं, ये भी जो है अलग हो जाता है। और कई बार जो है जो लोग ऑब्जर्वेंट होते हैं वो ट्राइबल को जब पता लग जाता है कि कोई वेस्टर्नर उनको देख रहा है, ऑब्जर्व करके थ्योरी बनाने की कोशिश कर रहा है, तो उनका वैल्यू ही मतलब उनका जो बिहेवियर है वो चेंज कर जाता है, मॉडिफाई हो जाता है। इसलिए दोनों तरीके से यदि आप देखेंगे तो ये पॉसिबल ही नहीं हो पाता कि डिस्पैशनेट और न्यूट्रल ऑब्जर्वेशन जो है वो इम्पॉसिबल हो जाता है। और ये उसी तरह की बात है जो कि साइंस में भी क्वांटम मैकेनिक्स में हुआ, जहां पे कि आप इलेक्ट्रॉन जैसे सूक्ष्म जब चीजों का अध्ययन लोग करना शुरू किए जब, तो ये पाए कि इसको आप ना नहीं ऑब्जर्व कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं, क्योंकि जो मेजरमेंट के टूल हैं उनका साइज जो है वो इलेक्ट्रॉन के साइज के जब कंपेरेबल हो जाता है तो वो ऑब्जर्व करने वाला जो टूल है वो डिस्टर्ब कर देता है इलेक्ट्रॉन के क्लाउड के पोजीशन को। इससे ये हुआ कि आप डिस्पैशनेट या न्यूट्रल वे में ऑब्जर्वेशन इवन इलेक्ट्रॉन जैसे चीजों का नहीं कर सकते हैं। वहां पे आके साइंस ने अपने हाथ खड़े कर दिए, कहा कि हम तो भाई इनडिटर्मिनेट है, हम जो है इलेक्ट्रॉन का पोजीशन और मोमेंटम वेलोसिटी एक ही साथ हम नहीं बता सकते हैं आपको। तो सेम तरह से POLITICAL THEORY इनडिटर्मिनेट है, वो नहीं बता सकती आपको एकदम रिलायबली कि ये ट्रूथ है इस सोसाइटी का। क्यों? क्योंकि जो जैसा मैंने अभी आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया कि ऑब्जर्वेशन न्यूट्रल नहीं रह जाता है, दोनों जो ऑब्जर्वर है और जो ऑब्जर्वेंट है दोनों के वैल्यू वर्ल्ड व्यू से वो चेंज होती है और इवन बिहेवियर भी बदल जाती है जिनको आप ऑब्जर्व करते हैं। एल्टन मायो का हॉथोर्नियन एक्सपेरिमेंट याद कीजिए, वहां पे भी मायो कहते हैं कि जैसे ही पता लगा एम्प्लॉय को कि उनको ऑब्जर्व किया जा रहा है उनके बिहेवियर बदल गए। ह्यूमन बिहेवियर को आप कंट्रोल वे में एनालिसिस नहीं कर सकते हैं। Hence political theory unlike science can not claim to present definitive true knowledge, its outcomes are indeterminate. मैं यहां समाप्त करता हूं, लेकिन इसमें बहुत कुछ कहा सकता है, आप इस पर सोचिएगा जो मैं बोल रहा हूं। Political theory is closely associated to political philosophy, जैसा मैंने आपको बार बार बोला, और normative approach. Political philosophy normative approach से बहुत ज्यादा ये जुड़ा हुआ है। POLITICAL SCIENCE जो है वो क्लोजर है बिहेवियरलिज्म एंड लॉजिकल पॉजिटिविज्म से। इन दोनों को कई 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 जगह मैंने एक्सप्लेन किया है। एक लाइन में देखिए तो बिहेवियरलिज्म जो है वो ह्यूमन बिहेवियर को फैक्ट्स एंड ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे समझने की कोशिश है। लॉजिकल पॉजिटिविज्म कहता है कि नॉलेज का सोर्स केवल एक्सपीरियंस है, ए पोस्टेरियरी है, जो आप सेंस ऑर्गन से ऑब्जर्व करते हैं, सेंसरी ऑर्गन से, वही जो है वो ट्रू है, वही नॉलेज है, और कुछ ए प्रायरी कोई ऊपर से ज्ञान चक्षु नहीं मिलता, ऐसे प्लेटो बोलते हैं। और, और या मतलब कि मैथमेटिकल जो जो आइडेंटिटी है या टॉटोलॉजिकल स्टेटमेंट वही ट्रू है लॉजिकल पॉजिटिविज्म का। जैसे कि आज बारिश होगी या आज बारिश नहीं होगी, ये जो दो स्टेटमेंट है वो हर कंडीशन में ट्रू है। टू प्लस टू जो है फोर होगा, ये बाय डेफिनेशन ट्रू है। तो या तो बाय डेफिनेशन ट्रू हो या नहीं तो वो जो है आपके सेंस एक्सपीरियंस से निकले हो फैक्ट ऑब्जर्वेशन पे, उसको लॉजिकल पॉजिटिविज्म कहते हैं। तो ये POLITICAL SCIENCE जो है बिहेवियरलिज्म और लॉजिकल पॉजिटिविज्म से क्लोजर है। Essential difference between them is the question whether science of politics is possible. ये क्वेश्चन का जवाब जो है POLITICAL SCIENCE कहता है यस एंड POLITICAL THEORY कहती है नो। बेसिकली तो इन दोनों का जो रिलेशन है कोहैबिटेशन, ये मैंने ऑक्सफोर्ड के बुक से लिया है, जिसका मैंने बाद में Oxford reader on political theory, उनका कहना है कि जो इन दोनों का जो रिलेशन है ना, उसको सबसे अच्छा वर्ड है कोहैबिटेशन। कोहैबिटेशन मतलब ऐसे एक, इसका एग्जांपल लीजिए कि एक पति पत्नी ऑलमोस्ट जो है वो डाइवोर्स के आ, पर पहुंच गए हैं, लेकिन फिर भी यदि वो 10 साल साथ साथ रहते हैं तो कैसा अनईजी रिलेशन होगा। तो उस टाइप का best define the relation between them. Political science और POLITICAL THEORY का ऐसा ही रिलेशन है कि चलो किसी तरह जिंदा है साथ साथ। अब यदि हम POLITICAL THEORY और पॉलिटिकल फिलोसफी का रिलेशन समझने की कोशिश करें तो अभी तक आपको समझ में आ गया होगा कि ये POLITICAL THEORY बहुत ज्यादा झुका हुआ है पॉलिटिकल फिलोसफी की तरफ। फिलोसफी को यदि एक बार और से देखें उसे, तो कितने बार मैंने कह दिया इसी वीडियो में कि ये एक तरह का ह्यूमन इंडेवर है, एक प्रयास है टू अनकवर ट्रूथ, मतलब ऑब्जेक्टिव ट्रूथ को जानने का, कि नेचुरल या सोशल वर्ल्ड का ट्रूथ को जानने का। कैसे? बाय रिफ्लेक्टिव थॉट, आंख बंद किया और सोचा और अपने ज्ञान, मतलब जिसको बोलते हैं कि जो ज्ञान आपको गॉड से मिलता है, आपको प्रैक्टिस से मिलता है, आपको अपने कंटेम्पलेशन से मिलता है, प्योर एंड एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग से मिलता है, और उस तरह का जो स्पेशल नॉलेज को फिलोसफर बोलते हैं, जो प्लेटो जिसको कहते थे, उनके पास वो, वो आईज होता है जिसे इंटेलिजिबल वर्ल्ड देख सके, उससे जो है ट्रूथ को देखना। एंड फिलोसफी जो एक तरह का quest for truth and wisdom है, लियो स्ट्रॉस ने कहा था, जिन्होंने कि काफी ज्यादा वैल्यू को जो है इंपॉर्टेंट माना था POLITICAL THEORY में, उन्होंने रिवाइव किया था नॉर्मेटिव POLITICAL THEORY को। तो लियो स्ट्रॉस कहते हैं कि फिलोसफी जो है वो खोज है, ट्रूथ की खोज है, विजडम की खोज है, क्वेस्ट फॉर यूनिवर्सल नॉलेज है, जो यूनिवर्सल नॉलेज उसकी खोज है। नॉर्मेटिविज्म जो है इनबिल्ट है फिलोसफी में। नॉर्मेटिविज्म मतलब क्या है? नॉर्म पे, वैल्यूज पे, मोरलिटी, इथिक्स, इन सब पे यदि आप फोकस आपका रहता है, जो चीजें की बहुत ही टेंजिबल नहीं है, जो दिखती नहीं है, जिसको कि आप मतलब कि ऐसे नहीं सोच सकते कि क्या है नॉर्म, वो वेरी करती है, वैल्यूज क्या है, लेकिन आपको पता है कि ये चीज अच्छा है, ये चीज बुरा है, ये मोरल है, ये इमोरल है। कई बार वो गॉड आपके रिलीजन से आती है, कई बार जो है आपके वो कॉमन सेंस से आती है, कई बार नेचुरल लॉ से आती है, लेकिन इन सब पे यदि आपका फोकस है तो नॉर्मेटिविज्म है। तो ये सब इसेंशियल इंग्रेडिएंट हैं फिलोसफी के, नॉर्मेटिव, नॉर्मेटिविज्म। इसी तरह फिलॉसफी जो है वो स्पेकुलेटिव होती है, क्योंकि एक तरह का वो एक इंडिविजुअल का स्पेकुलेशन है। प्लेटो का याद कीजिए कि ऐसा होना चाहिए, ऐसा होता है, फॉर्म ऐसा होता है, वर्ल्ड ऑफ फॉर्म ऐसा होता है, जो जो विजिबल वर्ल्ड है वो मेयर शैडो है, ये सब तो स्पेकुलेशन ही है, कोई जानता है कि ऐसा होता है। देन इवेल्युएटिव होता है कि समाज में ये होना चाहिए, ये अच्छा नहीं है, ये बुरा है। आप इवेल्युएट कैसे करते हैं? आप वैल्यू जजमेंट करते हैं कि नहीं ये गलत है, ये होना चाहिए, यहाँ पे इवेल्युएटिव होता है। एंड प्रिस्क्रिप्टिव होता है, मतलब कि क्या होना चाहिए, आउट टू, ऐसा देखिए आइडियल सोसाइटी ऐसा होना चाहिए, स्टेट ऐसा होना चाहिए, गवर्नमेंट ऐसा होना चाहिए, तो ये इस पे बेस्ड होता है। And philosophy is like soul of political theory. अब दोनों का रिलेशन देखिए तो ये उसकी आत्मा है POLITICAL THEORY की, इसके बगैर समझिए निर्जीव है। It guides and provide substance to political theory. Political theory में जो भी जान है, जो भी इसेंस है, जो भी वैल्यू है, जो भी उसका समझिए कि जो यूजफुल बनाता है हमारे समाज के लिए, वो वो फिलॉसफी से आता है। बाकी तो उसमें फैक्ट, ऑब्जर्वेशन और scientific statistical tools and methods and others हैं, लेकिन जो उसमें जो प्राण है वो जो है फिलॉसफी से आता है। बट POLITICAL THEORY फिलॉसफी नहीं है। Unlike philosophy it is not speculative, ये स्पेकुलेटिव नहीं होता है। It is based on facts and observation and research. समझिए यहाँ पे फिलॉसफी से अलग हो जाता है। इट इज मोर सिस्टमेटिक, वो स्पेकुलेटिव नहीं है, हफाजाट नहीं है कि एकदम सोचा फिलोसफी, फिलोसफी, फिलोसफर्स और उसको दे दिया। No, it is based on facts और observation, research, systematic time of data arrangement, उससे पैटर्न ढूंढना, कॉजल रिलेशन निकालना। It attempts to deliver testable hypothesis, ये कोशिश करता है टेस्टेबल हाइपोथेसिस देने का। वैसे तो क्या दे पाएगा सोशल साइंस में, ये डिबेटेबल है। Thus political theory lies between science and philosophy, inclined towards the latter. ये फिलॉसफी की तरफ झुका हुआ है। यदि आप ऐसा लीजिए तो ये इस टाइप से है, ये इधर इधर यदि फिलॉसफी है और इधर यदि साइंस है तो ये साइंस से कम और फिलॉसफी की तरफ ज्यादा झुका हुआ है, ये न्यूट्रल नहीं है, it is not like neutral, ठीक है। POLITICAL THEORY और हिस्ट्री का रिलेशन भी बहुत ही मजेदार है। देखिए आप मार्क्स को याद कीजिए, पूरा जो है वो उनका हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म है। हेगल को याद कीजिए, हिस्टोरिकल आइडियलिज्म है। ऑक्सफोर्ड को याद कीजिए, हिस्ट्री मैकियावेली को याद कीजिए, पूरा हिस्टोरिकल है उनका जो एनालिसिस है। सबाइन का हिस्ट्री ऑफ पॉलिटिकल थॉट, कई कई लोगों ने हिस्ट्री हिस्टोरिकल अप्रोच को अपनाया है। सो हिस्ट्री जो है क्यों इतना चार्मिंग होता है पॉलिटिकल थिंकर के लिए? क्योंकि हिस्ट्री को माना जाता है कि वो स्टोर हाउस है या लैब रिजल्ट है thousands of years of political experiment. जो समाज में एक्चुअल पॉलिटिकल एक्सपेरिमेंट हुए हैं उसका रिजल्ट जो है ना वो दर्ज हो गया है आर्काइव में, तो वो आपका लैब रिपोर्ट है हजारों साल का। It guides and provides supporting evidence to political theory. वो सपोर्ट करता है आपको, जैसे मैकियावेली का याद कीजिए, अपने प्रोपोजिशन को सपोर्ट करने के लिए एविडेंस के लिए आप उस लैब में से निकालते हैं कि देखो फोर्टीन सेंचुरी में ऐसा हुआ था, उस राजा ने ऐसा किया था तो ऐसा हुआ था। It helps to a genealogical study of political phenomena. Genealogical क्या होता है? कैसे कोई चीज जो इवॉल्व हुआ है, एक चीज से दूसरा चीज कैसे इवॉल्व हुआ है, जैसे कि कैपिटलिज्म कैसे इवॉल्व हुआ है, तो उसका आप हिस्ट्री में देखेंगे कि कैसे जो है वो एग्रीकल्चर, एक पर्टिकुलर तरह के एग्रीकल्चर सिस्टम जो था, जो इंक्लोजर से निकला था इंग्लैंड में सिक्सटीन सेंचुरी में, उससे कैसे निकला, फिर वो मर्केंटाइल कैपिटलिज्म से कैसे जो है वो इंडस्ट्रियल कैपिटलिज्म निकला, और उससे कैसे जो है नियो लिबरल कैपिटलिज्म निकला। तो इस तरह का जेनियोलॉजिकल स्टडी भी पॉसिबल जो है हिस्ट्री के थ्रू, मतलब किससे क्या निकला। Study of politics is essentially a historical study. History of political thought constitute major part of political theory. मतलब जो जो POLITICAL THEORY का जो एक मेजर कंपोनेंट जो है वो हिस्ट्री ऑफ पॉलिटिकल थॉट है। आपने भी सेमेस्टर फाइव सेमेस्टर सिक्स में पूरा हिस्ट्री ऑफ पॉलिटिकल थॉट पढ़ा। आपको क्यों पढ़ाया गया कि समझो कि कैसे बॉडी ऑफ थॉट जो है डेवलप हुआ, वो सब मिलकर के POLITICAL THEORY बनाता है। Hegel and Marx studied politics as historical progression, ये तो मैंने आपको बता दिया। बट हिस्टोरिसिज्म, यहाँ पे देखिए डेविड ईस्टन को याद कीजिए, ये आपको UGC-NET में पूछा गया है। उन्होंने कुछ फैक्टर्स बताए थे कि क्यों POLITICAL THEORY का डिमाइस हो गया, आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। उसमें उन्होंने कहा था कि हिस्टोरिसिज्म, हिस्टोरिसिज्म क्या है? जब आप हिस्टोरिकल डिटर्मिनिज्म में बिलीव करने लगते हैं कि पास्ट जो है डिटरमिन करता है प्रेजेंट को, मतलब आप कहेंगे कि पास्ट में ऐसा हुआ था तो इसलिए आज भी ऐसा होगा तो इसका रिजल्ट ऐसा होगा। तो जब आप इस तरह से सोचने लगते हैं तो आप हिस्टोरिसिज्म में चले जाते हैं, तब आप उस टाइम में फंस जाते हैं, आप उससे बाहर नहीं निकल पाते हैं और उस समय पुराने समय के आइडियाज को प्रेजेंट में आप थोपने लगते हैं। ये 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 गलत है, ये हिस्टो मतलब इसको जनरली गलत माना जाता है। सो इसको एक फैक्टर माना जाता है डिक्लाइन ऑफ POLITICAL THEORY का। तो हिस्टोरिकल अप्रोच सही है बट हिस्टोरिसिज्म सही नहीं है। देन इस पे जो डिफरेंट व्यूज हैं, या आपको लिखने में, आंसर लिखने में या कहीं ना कहीं UGC-NET में हेल्प होगा। यहाँ आप क्विंटिन स्किनर को याद कीजिए, मैंने आपको पढ़ा है इंटरप्रिटेशन ऑफ टेक्स्ट में, वो न्यू कैम्ब्रिज स्कूल के ये एक तरह से प्रोपोनेंट थे। उनका कहना था कि आपको कोई भी पॉलिटिकल थॉट को या टेक्स्ट को, क्लासिकल टेक्स्ट को या थ्योरी को समझना है तो उसको उसके ही कॉन्टेक्स्ट में जाकर के एक्सप्लेन करना पड़ेगा। आज वो जो है एप्लीकेबल नहीं है। प्लेटो के थिंकिंग को या थ्योरी को समझने के लिए आइडियल स्टेट का आपको वो एथेनियन डेमोक्रेटिक काल याद करना पड़ेगा और उसी देश काल में, परिवेश में वो जो है उसका मीनिंग था। आज उसको आप सीधा सीधा नहीं एप्लीकेबल मान सकते, ये कॉन्टेक्चुअलाइजेशन है। उसी को एक और लेवल पे ले जाते हैं रिचर्ड एशक्राफ्ट, जो कहते हैं कि POLITICAL THEORY यदि हिस्टोरिसिज्म को अपनाता है तो एक आइडियोलॉजी में कन्वर्ट हो जाता है। क्या आइडियोलॉजी, आगे हम लोग देखेंगे। फॉर स्ट्रासियन, जो लियो स्ट्रॉस के जो, जो, जो समर्थक हैं या जो उसके फॉलोअर हैं, जिसको कि स्ट्रॉसियंस कह सकते हैं, वो एकदम अलग जाते हैं। वो कहते हैं नो, जो पॉलिटिकल थॉट है टाइमलेस होता है, हिस्ट्री से परे होता है, ट्रांसडेंटल होता है। प्लेटो का थॉट, एरिस्टोटल का थॉट, एक्विनास का थॉट हर देश काल परिवेश में लागू है, क्योंकि वो उसमें ऐसा ज्ञान है जो कि इन सबसे परे है। तो ये एकदम अलग है। तो अब इन दोनों के बीच में जो है, मतलब स्ट्रॉसियन यूनिवर्सलिज्म, मतलब यूनिवर्सल होता है पॉलिटिकल थॉट या POLITICAL THEORY या POLITICAL THEORY, और थिक कंटेक्चुअलाइजेशन ऑफ एशक्राफ्ट के बीच में जो है आप जो है POLITICAL THEORY को मान सकते हैं एक तरह से हिस्ट्री और इसका यदि आप रिलेशन देखिए तो, मतलब हिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है, लेकिन हिस्टोरिसिज्म नहीं होनी चाहिए। Some sort of contextualisation is important, लेकिन बहुत ज्यादा कंटेक्चुअलाइज कर देंगे तो आपको वो थ्योरी का मायने ही, स्कोप ही खत्म हो जाएगा, उसकी इंपॉर्टेंस खत्म हो जाएगी।
अब यदि बहुत जल्दी देखें, ये मैंने तो अपनी ही वीडियो से लिया है जो मैंने आपको फर्स्ट सेमेस्टर के लिए पढ़ाया था अंडर ग्रेजुएट में, कि पॉलिटिकल थॉट से POLITICAL THEORY कैसे अलग है। देखिए, पॉलिटिकल थॉट आपने दो सेमेस्टर में पढ़ा, मैंने आपको बताया, आपने बहुत ज्यादा पढ़ा। उसमें क्या होता है कि वो सिस्टमेटिक रिफ्लेक्शन है पॉलिटिकल फिनोमेना पर एक पर्टिकुलर थिंकर का, लेकिन वो कंटेक्सचुअलाइज है अपने टाइम स्पेस में जब वो प्रोपाउंड किया गया था। जैसे अभी आपने देखा, वो हिस्टोरिसिज्म नहीं होनी चाहिए। लॉक का जो विचार है वो पार्ट ऑफ POLITICAL THEORY है, यदि आप उसको एक पूरे सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी के पार्ट, लेकिन एक पॉलिटिकल थॉट यदि आप लेंगे तो वो अपने देश, अपने परिवेश, उस समय में जो ग्लोरियस रिवॉल्यूशन हुआ था उसका एक तरह का जस्टिफिकेशन था, जो नया बोर्जोजिस क्लास आ रहा था, जो कैपिटलिज्म का प्रादुर्भाव हो रहा था, उसको एक तरह से एक्सप्लेन करने की थी। जो न्यू जो प्रोफेशनल क्लास जो राइट्स ले रहा था, जो न्यू पार्लियामेंट्रियन राइट ले रहे थे स्टेट से, उन सबको जस्टिफाई करने के लिए लॉक का जो है थॉट था। तो ये बहुत ज्यादा कंटेक्सचुअलाइज्ड होता है, इसलिए ये कॉन्टेक्सचुअल है, लाइक ए डायलॉग। मतलब ये जो है ना एक तरह का डायलॉग होता है या पॉलिटिकल एक्शन होता है पर्टिकुलर पॉलिटिकल थिंकर का to solve issues of a particular time and place. उस समय में जो समाज में प्रॉब्लम होता है उसमें उनका कंट्रीब्यूशन होता है इन फॉर्म ऑफ डायलॉग। ये टेक्सचुअल डायलॉग है या एक तरह का पॉलिटिकल एक्शन है थ्रू his text या हर टेक्स्ट, और, और वो उसको सॉल्व करने के लिए। तो ये काफी ज्यादा जो है कॉन्टेक्स्ट, मतलब ये अपने समय काल सीमा के परिवेश से बंधा हुआ होता है, इतना समझिए। ये ट्रांसडेंटल नहीं होता है थ्योरी के जैसा। और इसका जो है बहुत ज्यादा लिंक होता है POLITICS से, मतलब जो वर्ल्ड ऑफ प्रैक्टिस है उसको आप POLITICS समझिए, और जो वर्ल्ड ऑफ थ्योरी है वो POLITICAL THEORY है। तो जो POLITICAL THEORY है वो बहुत ज्यादा थ्योरेटिकल होता है, वो बहुत ज्यादा जो है वर्ल्ड ऑफ POLITICS से जुड़ा हुआ नहीं होता है, वो वर्ल्ड ऑफ थ्योरी है। लेकिन जो पॉलिटिकल थॉट है, जैसा कि आपने देखा कि ये पॉलिटिकल एक्शन है और पॉलिटिकल डायलॉग है, ये ज्यादा जो है POLITICS से जुड़ा हुआ होता है, इसीलिए एक तरह से ये आइडियोलॉजी के करीब चला जाता है। अब चलिए पहले आइडियोलॉजी को ही समझ लेते हैं। आइडियोलॉजी जैसे कि मार्क्स जो है, मार्क्स, मार्क्स का आइडिया है जो कि POLITICAL THEORY कहलाता है, लेकिन उस थ्योरी से निकल करके एक आइडियोलॉजी आता है, उसको मार्क्सिज्म बोलते हैं। लॉक का जो है थॉट है लिबरलिज्म पे, लेकिन उससे एक आइडियोलॉजी निकलती है जो जैसे नियो लिबरल आइडियोलॉजी है या लिबरलिज्म आइडियोलॉजी है। तो आइडियोलॉजी और जो POLITICAL THEORY के बीच का नाता बहुत ही करीबी है। ये बेसिकली निकलता तो थ्योरी से है आइडियोलॉजी, लेकिन एक जगह आकर के जो है वो रीजन से शॉर्ट सर्किट हो जाता है, मतलब इट पूरा लॉजिकल कंपोनेंट जो है ये लैक करता है और ये पूरी तरह से रीजन से कनेक्टेड नहीं होता है। मतलब आइडियोलॉजी जो है वो एक तरह का प्रोपेगेंडिस्ट होता है, मतलब कि वो एक पर्टिकुलर पोजीशन को सपोर्ट करने के लिए यूज होता है कि ये अच्छा है। जैसे आपको एक एग्जांपल देते हैं इंडिया में से, मान लीजिए हिंदुत्व एक आइडियोलॉजी है, वो एक, एक वर्ल्ड व्यू को सपोर्ट करता है, एक सोशियो पॉलिटिकल अरेंजमेंट को सपोर्ट करता है कि कि यहाँ पे जो है हिंदू बहुल हैं तो उनका जो कल्चर है वो यहाँ का डोमिनेंट कल्चर है और यहाँ रहने वाले सभी लोगों को उस कल्चर को एक्सेप्ट करना चाहिए। सभी प्रेम से रह सकते हैं, मुस्लिम, ईसाई, लेकिन ये देश इसेंशियली जो है वो हिंदू कल्चर और हिंदू जो वर्ल्ड व्यू है उसके अनुसार से जो है गाइडेड होना चाहिए। मान लीजिए इसको आप कह सकते हैं कि एक एक आइडियोलॉजी है, उस पर डिबेट हो सकती है, उसका एक अलग जो है आप प्रो और प्रॉस और कॉन्स कह सकते हैं। तो आइडियोलॉजी बहुत न्यूट्रल नहीं होती है, बहुत ज्यादा वो रीजन से अटैच नहीं होती है, बहुत लॉजिकल नहीं होती है, टेस्टेबल तो होती ही नहीं है। तो POLITICAL THEORY के कंपैरिजन में देखें तो ये शॉर्ट सर्किटेड टू रीजन है, आप यही कहिए, बहुत ज्यादा लॉजिक और रीजन का इसमें जो है हाथ नहीं होता है, लेकिन निकलती ये POLITICAL THEORY से ही है और उसी तरह से ये जो है क्लेम करती है कि ये एक ट्रूथ है, ये रिलायबल नॉलेज है, लेकिन होता ऐसा नहीं है। कॉस्मोलॉजी जो है वो ऐसा है कि कैसे आप दुनिया को समझते हैं। कॉस्मोलॉजी का बहुत सारे मायने हैं, वैसे तो फिजिक्स में जो है आप कॉस्मोस, यूनिवर्स को जानना, बिग बैंग थ्योरी, लेकिन यदि फिलोसफी में देखिए तो हम पृथ्वी पे आते हैं तो हम कैसे समझते हैं कि हम मर्द हैं, औरत हैं, हमारा समाज में क्या स्थान है, फैमिली क्या होता है, और फिर बड़े होते हैं कॉलेज जाते हैं तो POLITICS क्या है, इंटरेस्ट, POWER, इन सब का रिलेशन। तो ये जो सोशलाइजेशन होती है और कल्चर हमको सिखाता है कि ऐसे करना चाहिए, ऐसा अच्छा है, ऐसा बुरा है, ये दुनिया है, ये परिवार है, ये माता है, ये पिता सीनियर है, जूनियर, ये सारी चीजें जो हैं ये कॉस्मोलॉजी है। मतलब कि non theoretical reflection guided by belief and traditional culture are cosmology. मतलब कि जो जो जिससे हम दुनिया को समझते हैं बिना किसी किताबों के, और ये हाईली कंटेक्सचुअल लोकल होता है। तो POLITICAL THEORY कॉस्मोलॉजी नहीं है, POLITICAL THEORY आइडियोलॉजी नहीं है, POLITICAL THEORY पॉलिटिकल थॉट नहीं है। अब यदि हम देखें कि स्कोप POLITICAL THEORY का क्या है, तो it may include anything related to social arrangement and order. पहला तो ये है कि ये जो है कोई भी जो सोशियो पॉलिटिकल अरेंजमेंट है या सोशल अरेंजमेंट और सोशल ऑर्डर जो है, सोशल ऑर्डर क्या है, जो सोशल स्ट्रक्चर है, हायरार्की है, उससे रिलेटेड कोई भी चीज, आदमी और आदमी का स्थान, जैसे कि आइडियल सोशल अरेंजमेंट क्या होना चाहिए या आइडियल सोशल ऑर्डर क्या होना चाहिए, और कैसे जो है एक आइडियल सोशल अरेंजमेंट जो है वो इंश्योर करें जो कि इंडिविजुअल का फ्लरिशमेंट, मतलब कि फ्लरिश, ये मैंने एरिस्टोटल से लिया है, जो जो fulfilled and flourished life individual का इंश्योर करे और, और उसके साथ में गुड लाइफ ऑफ कम्युनिटी, मतलब सोसाइटल कॉमन गुड को भी इंश्योर करे एक ही साथ इंडिविजुअल और सोसाइटी, जैसे कि प्लेटो का आइडियल सोसाइटी, अरिस्टोटल का पॉलिस, या इंडिविजुअल वर्सेस, ये दूसरा क्वेश्चन जो ये लेता है कि इंडिविजुअल का स्थान क्या है सोसाइटी में और स्टेट में, कैसे इंडिविजुअल सोसाइटी से जुड़ता है, man versus society, man versus state, ruler और रूल्ड का क्या रिलेशन है, जो सब्जेक्ट और राजा का क्या रिलेशन है, या जो जो रूल कर रहे हैं चाहे वो डेमोक्रेटिक रूल हो चाहे वो, और जो मासे जो रूल हो रहे हैं उनका क्या रिलेशन है। आप हेगल का थ्योरी ऑफ स्टेट याद कीजिए।
स्टेट और उसके इंस्टीट्यूशन बहुत बड़ा एक थीम रहा है POLITICAL THEORY का, जैसे theory of origin of state जो है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी हो, डिवाइन ओरिजिन थ्योरी हो, और कई कई और थ्योरी जो ओरिजिन ऑफ स्टेट और उसके जो इंस्टीट्यूशंस हैं उसका याद कीजिए। कई इस पे इतना ज्यादा हुआ है, कई जगह तो POLITICAL THEORY को माना गया कि it is study of states and institution. Then type and form of government and constitution, Aristotle ने इसकी शुरुआत की थी, आज तक वो रिलेवेंट है, छह टाइप ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन याद कीजिए। Then meaning, scope and realization of normative political value, justice, liberty, rights, equality, इसके क्या मायने हैं और ये कॉन्सेप्ट को कैसे जमीन पे उतारा जा सकता है डिफरेंट सोशियो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में, ये एक बहुत बड़ा थीम बनता है POLITICAL THEORY का। रॉल का थ्योरी ऑफ जस्टिस इसके अंदर आता है। देन POWER को समझना, डायमेंशन ऑफ POWER एंड कैसे ये POWER POLITICS से जुड़ा हुआ है, ये भी बहुत बड़ा थीम रहा है। देन इशू ऑफ सॉवरेंटी, मतलब एक सॉवरेन जिसके ऊपर और कोई सत्ता नहीं है, क्या स्टेट एक सॉवरेन है, सॉवरेंटी कहाँ लाई करती है, नेचर ऑफ सॉवरेंटी क्या है, पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन, क्यों जो है हम स्टेट का कहना माने, हम क्यों जो है सॉवरेन जो है उसका ऑर्डर को माने, या हम क्यों गवर्नमेंट की बात को माने, पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन, देन डेमोक्रेसी और उसके बहुत सारे फीचर। ये मैंने कल जस्ट इन मतलब आपको इसको बताने के लिए किया है कितने दूर तक ये जाता है। यदि न्यूअर थीम लीजिए जो आजकल जिसको कि बहुत ज्यादा POLITICAL THEORY में लिया जा रहा है, वोटिंग बिहेवियर है, इलेक्शन है, इलेक्टोरल POLITICS को कहते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज हैं, इशू ऑफ जेंडर, फेमिनिज्म इसमें आ जाता है, race, post colonial study and post मतलब आप कह लीजिए बिहेवियरल स्टडीज या थर्ड वर्ल्ड स्टडीज कह लीजिए। देन आइडेंटिटी POLITICS इसको आप कहते हैं कि जो प्राइमोर्डियल आइडेंटिटी है, चाहे वो जेंडर से हो, चाहे रिलीजन से हो, चाहे इथनिसिटी से हो, लैंग्वेज से हो, वो कैसे आपको इफेक्ट करता है पॉलिटिकल अरेंजमेंट को और डिफरेंट पॉलिटिकल फिनोमेना को। इकोलॉजी जो है बहुत बड़ा आ गया है थॉट की, इन्वायरमेंटल एंड इकोलॉजी कैसे जुड़ा हुआ है POLITICAL SCIENCE से। देन पॉलिटिकल सोशियोलॉजी जो मैंने आपको बताया कि सोशियोलॉजिस्ट लेकर के आए, पॉलिटिकल इकोनॉमी, इकोनॉमी से इसका जुड़ाव, पॉलिटिकल साइकोलॉजी भी कह सकते हैं, कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी कह सकते हैं, पॉलिटिकल कल्चर यहाँ पे वो कल्चरल एंथ्रोपोलॉजी से लेता है, डिस्कोर्स एनालिसिस पोस्ट मॉडर्निज्म में आप फूको को याद कीजिए, एंड बहुत सारे अब तो फिल्म, सोशल मीडिया, जेनेटिक्स, बहुत सारी चीजों को इंक्लूड किया जा रहा है as a theme of POLITICAL THEORY। तो ये आप स्कोप में लिख सकते हैं। यहां से मैं दूसरा पार्ट वीडियो का शुरू कर रहा हूं। आपको लग रहा होगा कि सर इतना लंबा वीडियो क्यों बना रहे हैं, लेकिन यदि आप मेरे स्टूडेंट हैं तो आपको पता है कि आप मेरे साथ घंटों जुड़े रहे हैं और बहुत अच्छा है कि एक ही वीडियो में खत्म कीजिए। इसको आप एक लॉन्ग लेक्चर समझ सकते हैं कि समझ लीजिए क्लासरूम में मैं दो घंटे का लेक्चर दे रहा हूं, like that, it's better to finish it off. देखिए, डिसएग्रीमेंट एंड डिबेट जो POLITICAL THEORY में है उसको मैंने चार पार्ट में लिया है। पहला है normative versus empirical POLITICAL THEORY, debate on demise of POLITICAL THEORY, universalism and relativism debate, और फाइनली जो है क्लासिकल और मॉडर्न का जो बीच का एक जो डाइकोटमी है, ये सब डाइकोटमी है, इसको मैंने लिया है। और मुझे अलाउ कीजिए कि और मैं तेजी से चलूं जिससे कि वीडियो को एक रखा जाए सवा घंटे के आसपास।
नॉर्मेटिव अप्रोच जो अभी तक आप समझ गए होंगे, POLITICAL THEORY बहुत ज्यादा नॉर्मेटिव है। नॉर्मेटिव का मतलब ये होता है कि moral notions, value judgement, norms, value, ethics, इन सबको यदि आप, अ, इंक्लूड करते हैं POLITICAL THEORY में तो नॉर्मेटिव अप्रोच है। तो जैसे ये स्क्रूटनाइज करता है एग्जिस्टिंग सोशल अरेंजमेंट को, मतलब एक तरह का ये इवेल्युएट करता है कि ये सोशल अरेंजमेंट अच्छा है बुरा है, डायग्नोज करता है उसके बुराइयों को या एलिमेंट को आपने देखा है, और उसको प्रिस्क्राइब करता है कि पॉसिबल अल्टरनेट अरेंजमेंट क्या होगा। प्लेटो को याद कीजिए, बेस्ट है नॉर्मेटिव में। और इससे जो है ये आउट टू से कंसर्न है, आपको पता है कैसा होना चाहिए। इसका मतलब ये केवल डिस्क्रिप्टिव नहीं है, प्रिस्क्रिप्टिव है, आपको बताता है कि ऐसा सोसाइटी होना चाहिए। इवेल्युएटिव है, आपने देखा ये डायग्नोस करता है। ए प्रायरी है, ए प्रायरी मतलब कि अभी आपने पॉजिटिविज्म का मैंने आपको बताया, ए प्रायरी मतलब कि आपको ज्ञान है विदाउट योर सेंस एक्सपीरियंस, मतलब आप जो देखते हैं, जो आपका सेंस दिखाता है विजुअल वर्ल्ड, उससे परे कुछ नॉलेज है जो आप डीप कंटेम्पलेशन, योग से आप दिमाग को एकदम केंद्रित करके आप ला सकते हैं, Nature गॉड ने आपको दिया है ए प्रायरी नॉलेज, जिसको कि आप रैशनलिटी बोलते हैं, तो वो है आपको। एंड ये क्वालिटेटिव है, डिडक्टिव है। डिडक्टिव बहुत बार मैंने बताया है, डिडक्टिव मतलब होता है पहले ही आप एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग से कोई हाइपोथेसिस डेवलप करते हैं ए प्रायरी नॉलेज से, और फिर जो है आप फैक्ट से उसको जो है टेस्ट करने की कोशिश करते हैं, और फाइनली आप थ्योरी बताते हैं कि हाँ मैंने जो सोचा था वो फैक्ट से भी उसको जो है मैंने टेस्ट कर लिया, वो ऐसा ही है, या थोड़ा बहुत चेंज कर लिया, और तब आप थ्योरी बनाते हैं। इसका उल्टा इंडक्टिव होता है, जहां पहले आप फैक्ट जुटाते हैं, मतलब बॉटम अप अप्रोच चलते हैं, फिर उसमें पैटर्न ढूंढते हैं, उसमें कॉजल इफेक्ट ढूंढते हैं, उसके बेसिस पे हाइपोथेसिस बनाते हैं और फिर उसको टेस्ट करते हैं और डिक्लेयर करते हैं। तो ये जो है बॉटम अप जो है इंडक्टिव है, टॉप डाउन जो है डिडक्टिव है, नॉर्मेटिव अप्रोच जो है डिडक्टिव है, क्वालिटेटिव है, इंटरप्रेटिव है, प्रिस्क्रिप्टिव है, इवेल्युएटिव है, ए प्रायरी है। सबस्टेंटिव क्वेश्चन इसमें लिया जाता है पॉलिटिकल वैल्यूज का कि justice, liberty, equality, right, democracy, political obligation, इन सब पे जो है काफी थॉट होता है कि ये क्या है, ये कैसे रियलाइज होते हैं। और ये फाउंडेशनल इशू मोरल फिलोसफी का लेता है कि क्या मतलब कि मोरलिटी जो है वो क्या Nature से आती है, गॉड से आती है, या ह्यूमन आर्टिफैक्ट है, ह्यूमन ने बनाया है, या जैसे कि इमानुअल कांत ने कहा था कि ये यूनिवर्सल मोरल परसेप्ट जो है वो समझिए कि कैटेगरिकल इंपेरेटिव है जिसके बगैर आप जिंदा ही नहीं रह सकते हैं। क्या है ये और, और वो कहाँ लागू होती है? क्या वो POLITICS में लागू होती है? जैसे मैकियावेली कहते हैं नहीं लागू होती है, केवल normal day to day life में सोसाइटी में लागू होती है। क्या ऐसा है क्या कि हम डे टू डे लाइफ में मोरलिटी को लागू करें और POLITICS में ना करें? ये बहुत बड़ा सा क्वेश्चन है ये सब। Incline towards history and philosophy, जैसा हमने बताया कि नॉर्मेटिविज्म जो है वो ज्यादा हिस्टोरिकल है और एनालिटिक फिलोसफी से बहुत ज्यादा, ज्यादा जुड़ा हुआ है, और साइंस एंड एम्पिरिसिज्म से ये अलग है।
मतलब थोड़ा हटा हुआ है। यदि इसका उल्टा ले, सब कुछ उल्टा है एम्पिरिकल अप्रोच में, तो ये ज्यादा जो है डिस्क्रिप्टिव है, एज इट इज है पॉलिटिकल लाइफ का, ऑट टू नहीं है, जैसा है उसका डिस्क्रिप्शन है। It aims to make political theory scientific. Scientific करने का मतलब क्या है कि जो जो आपके थ्योरी है वो बेस्ड होने चाहिए फैक्ट्स, ऑब्जर्वेशन और एस्टैब्लिशेस कॉजल रिलेशनशिप, दो वेरिएबल के बीच में causal relationship basis on the pattern जो आप ढूंढते हैं डेटा फैक्ट ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे। और इसमें एक्सप्लेनेटरी कैपेबिलिटी होती है, प्रेडिक्टिव कैपेबिलिटी होती है, टेस्टेबल हाइपोथेसिस ये बना सकता है नेचुरल साइंस के बेसिस पे। इसका जो अप्रोच मेथड जो है बिहेवियरल अप्रोच है, मैंने आपको बताया ये क्या होती है, scientific observation of behaviour of different actors in political situation. ये दूसरी बार मैं आपको कह रहा हूं इसलिए एक्सप्लेन नहीं कर रहा। लॉजिकल पॉजिटिव में मैंने पहले एक्सप्लेन कर दिया कि या तो प्रपोजिशन वेरीफाइएबल हो through empirical facts observed through direct sense experience, या तो ऐसा हो कि कोई भी प्रपोजिशन आप जो है अपने सेंस एक्सपीरियंस से जो नॉलेज लेते हैं उसके थ्रू आप उसको वेरीफाई कर सकते हैं, या ट्रू बाय डेफिनेशन हो, two plus two is equal to four like mathematical, या टॉटोलॉजिकल हो, जैसे कि आज बारिश होगी या आज बारिश नहीं होगी, ये तो दोनों स्टेटमेंट मिलकर टॉटोलॉजिकल है कि किसी भी कंडीशन में ट्रू होंगे। तो ये लॉजिकल पॉजिटिविज्म, बाकी सब फॉल्स है इसके अनुसार से। तो लार्जली तो ये अप्रोच अपनाता है बिहेवियरल मेथड अपनाता है लॉजिकल पॉजिटिविज्म का। ये लार्जली डिस्क्रिप्टिव है, क्वांटिटेटिव है, वैल्यू न्यूट्रल है। वैल्यू न्यूट्रल का मतलब है कि फैक्ट को वैल्यू से सेपरेट किया जाता है। ए पोस्टीरियरी है, आप याद कीजिए नॉर्मेटिव ए प्रायरी था, एंड इंडक्टिव है, आपको मैंने बता दिया क्या है inductive. It is inclined towards science, ज्यादा जो है ये साइंस के तरफ झुका हुआ है, फिलोसफी से थोड़ा दूर है, हिस्ट्री फिलोसफी से। इन दोनों का जो डिफरेंस है इसको मैं रिपीट नहीं कर रहा हूं, जस्ट आप देख लीजिएगा, ये मैंने पहले भी फर्स्ट टर्म में बताया था, ये उसी चीज का जो है समरी है, आप जस्ट पढ़ लीजिए इसको, ये आपको एग्जामिनेशन में हेल्प करेगा, normative versus empirical political theory. अब जो है हम दूसरा लेते हैं कि डिबेट जो डिमाइस ऑफ POLITICAL THEORY पे हुआ है, ये UGC-NET में काफी बार पूछा गया है। इवन इवन जो अभी हम लोग डिस्कस कर रहे थे वो भी UGC-NET में कई बार पूछा गया है, लेकिन ये ज्यादा पूछा गया है debate on demise of political theory. ये क्या था? बिगिनिंग 1950, जहां पे कि बिहेवियरल रिवॉल्यूशन आ गया था, मतलब समझ सकते हैं कि एक तरफ बहाव जो इसने पूरे सोशल साइंस को हिला के रख दिया, उसमें POLITICAL SCIENCE भी जो है शामिल था। और वहां वही था कि जो भी बिहेवियर है ह्यूमन का उसके लिए फैक्ट ऑब्जर्वेशन से समझो, कॉजल पैटर्न ढूंढो, उस बेसिस पे एक्सप्लेनेटरी थ्योरी डेवलप करो और उसको टेस्टेबल हाइपोथेसिस बनाओ जिसको कि फॉल्सिफाई किया जा सके। नटसेल में ये था। So many political scientist declared death and demise of political theory. अब आप समझ सकते हैं कि जब POLITICAL THEORY इतना दूर था इस तरह के फैक्ट ऑब्जर्वेशन एम्पिरिसिज्म से, तो जब बिहेवियरल रिवॉल्यूशन आया होगा तो सबसे पहला अटैक हुआ इस नॉर्मेटिव POLITICAL THEORY पे, जो कि POLITICAL THEORY था उस समय तक। तो कहा गया कि POLITICAL THEORY ही डेड हो गया। POLITICAL THEORY को आप समझ सकते हैं synonymous political philosophy, political philosophy dead हो गया। और कैसे? जैसे कि डेविड ईस्टन ने, जो मैं बहुत सारे फैक्ट आपको बता रहा हूं जो UGC-NET में हेल्प करेगा, जैसे कि उन्होंने 1953 में जो है एक आर्टिकल लिखा, the decline of political theory, और उन्होंने उसमें कहा, और इस पे काफी चीजें उन्होंने कहा कि चार फैक्टर जो है वो डिक्लाइन कर रहे हैं POLITICAL THEORY को। हिस्टोरिसिज्म मैंने आपको बता दिया, हिस्टोरिकल डिटर्मिनिज्म, मोरल रिलेटिविज्म मतलब कि यूनिवर्सलिज्म नहीं होता है, आपके जितने वैल्यू हैं, जस्टिस हो चाहे राइट्स हो, वो अपने अपने देश काल में ही केवल सही होते हैं और मायने पाते हैं। ये नहीं है कि अफ्रीका के एक ट्राइब में उसका वही मायने है जस्टिस का जो कि इंग्लैंड के एक सोसाइटी लंदन में है। तो moral relativism, confusion between science and theory जो अभी हम लोग डिस्कस कर रहे थे, और हाइपर फैक्चुअलिज्म, मतलब उनका कहना था कि जो ये इंपेरिकल भी जो है ना वो भी बहुत आपको नीचे ले जा रहा है, केवल फैक्ट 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 आप जुटाते हैं, वो पता ही नहीं चलता कि फैक्ट आप जुटा क्यों रहे हैं। तो हाइपर फैक्चुअलिज्म जो है वो भी POLITICAL THEORY को नीचे ले जा रहा है। इसके अलावा पॉलिटिकल फिलोसफी इज डेड, बहुत फेमस लाइन था ये पीटर लैसलेट का जो बहुत जगह पूछा जाता है। इन्होंने 1956 में फिलोसफी POLITICS एंड सोसाइटी नाम के बुक में ये बात कही थी। उसी तरह की बात जो है रॉबर्ट डहल ने की 1958 में, POLITICAL THEORY इज डेड, उन्होंने डिक्लेयर किया इस बुक में political theory truth and consequences में। ये ये आर्टिकल भी आप पढ़ सकते हैं, मैंने आपका लिंक दिया है। Then political theory is in dog house, dog house मतलब कि एकदम बहुत ही बुरे हाल में, ये नील राइमर ने डिक्लेयर कर दिया कि political theory is in dog house. इसी सब टाइम में किया होगा, इसका टाइम मैं नहीं देख पाया। एंड ऑफ आइडियोलॉजी एक डॉक्ट्राइन उस समय चला 1960s में। ये डॉक्ट्राइन क्या था कि quest for good society and appropriate value for proper social arrangement already solved. अब यहाँ पे बहुत सारे थिंकर जिसमें डैनियल बेल सबसे प्रमुख थे, उनका कहना था कि भाई देखो ये जो सोसाइटी का गुड सोशल अरेंजमेंट और जो पॉलिटिकल वैल्यूज होने चाहिए वो सब अब डिसाइड हो गया है, मतलब अब बहुत ज्यादा जो है आइडियोलॉजी पे बहस करने की जरूरत ही नहीं है, एंड ऑफ आइडियोलॉजी हो गया है। डेनियल बेल ने इस पे किताब लिख दिया एंड ऑफ आइडियोलॉजी, उसको सपोर्ट करने के लिए लिपसेट आ गए, सैमुअल मार्टिन लिपसेट, रेमंड एरन, ये सब सब सपोर्ट करते थे end of doctrine, end of ideology doctrine को। इससे भी POLITICAL THEORY का डिमाइस की घोषणा की गई कि अब नॉर्मेटिव POLITICAL THEORY का जरूरत ही नहीं है, अब क्या खोज करें कि गुड सोशल ऑर्डर क्या होना चाहिए, गुड सोसाइटी, गुड स्टेट क्या होना चाहिए, सब सॉल्व हो चुका है। देन 1967 में आप देखिए जर्मिनो जो है, दांते जर्मिनो, वो कहते हैं कि political theory decline because of emergence of positivism and dominance of ideology. ये दोनों को हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, इन दोनों के डोमिनेंस से POLITICAL THEORY का डिक्लाइन हुआ। ये सब मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि UGC-NET में ये सब पूछा जाता है। The decline of political theory 1993 में अल्फ्रेड कोबन सबसे बाद में आए, उन्होंने ब्यूरोक्रेटिक एंड मिलिट्री स्टेट जो है वो कैसे जो है डिक्लाइन करता है POLITICAL THEORY को, इस पे फोकस किया। जैसे उनका कहना था कि जो सोशलिस्ट स्टेट है, टोटलिटेरियन स्टेट है, वो POLITICAL THEORY को मारता है, गला घोटता है, क्योंकि आप किसी को हिम्मत ही नहीं होती है कि जो उस समय का आइडियोलॉजी है, जो स्टेट आइडियोलॉजी को प्रमोट करता है, उसके अगेंस्ट में जाने का। जो शासक होते हैं, जिस आइडियोलॉजी को वो अपनाते हैं, सभी उसके पीछे बैंड वैगन की तरह लग जाते हैं।
और कोई इंडिपेंडेंट थॉट नहीं ला पाता है, तो इससे POLITICAL THEORY जो है वो सूख जाती है उसकी धारा। यह अल्फ्रेड कोबन कहना था। ये मैंने सब में जो आपको ईयर दिया है वो इसलिए दिया है कि UGC-NET में यहां तक पूछा जाता है कि पहले किसने डिमाइस की घोषणा की बाद में, तो सबसे पहले ईस्टन ने किया, उसके बाद आप देखेंगे लैसलेट ने, फिर रॉबर्ट डेल ने, फिर नेल रेमर ने, फिर एंड ऑफ आइडियोलॉजी, फिर जर्मिनो ने और फिर कोबन ने। ये आपको क्रोनोलॉजी भी याद रखना चाहिए UGC-NET के लिए। So this is debate on demise of political theory. मतलब एक लाइन में कहें तो चूंकि POLITICAL THEORY को पॉलिटिकल फिलोसफी से बहुत जुड़ा हुआ माना गया, नॉर्मेटिविज्म से माना गया, तो जब बिहेवियरल रिवॉल्यूशन आया 1950s में तो इसके डेथ की घोषणा कर दी गई। तो यदि आप देखेंगे दो टाइप, दो ग्रुप में आप थिंकर को बांट सकते हैं। एक जिन्होंने घोषणा कर दी कि ये डेथ है, ये तो अभी जस्ट मैंने आपको बताया उसी का नेम यहाँ पे दिया गया है, ईस्टर्न से लेकर जर्मिनो तक। लेकिन दूसरे ग्रुप के थिंकर जो हैं उन्होंने रिवाइव किया, उन्होंने कहा नहीं, POLITICAL THEORY केवल इंपेरिसिज्म नहीं है, केवल फैक्ट्स और ऑब्जर्वेशन नहीं है, केवल जो है वो ए पोस्टेरियरी नहीं है, उसमें कुछ ऐसी बातें हैं जो वो साइंस से आगे जाता है, जहां साइंस नहीं जा सकता उसके आगे की जो भी है आपको वो नॉलेज देता है। वो कहने वाले थे इसे आप बर्लिन, जिन्होंने टू कॉन्सेप्ट ऑफ लिबर्टी लिखा। लियो स्ट्रॉस, आपने देखा कैसे उन्होंने जो है वैल्यू को फिर से जो है प्रतिपादित किया, ये खींच के लाया POLITICAL THEORY में। सबाइन, जिन्होंने हिस्ट्री ऑफ पॉलिटिकल थॉट लिखा। हाना आर्डेंट, आपको पता है ज्यूइश थी, उन्होंने कई चीजें लिखी हैं। एरिक वॉगलिन, इनके बारे में पढ़ लीजिएगा इसके बारे में। डेविड ईस्टन, अब आपको लगेगा डेविड ईस्टन तो यहाँ भी है, यस, डेविड ईस्टन जो है उन्होंने POLITICAL THEORY को फिर से जो है नॉर्मेटिव बनाने में भी हेल्प किया। इन्होंने फैक्ट वैल्यू डायकोटमी को खत्म किया, उन्होंने पोस्ट बिहेवियरलिज्म के सेवन क्रेडो ऑफ रेलिवेंस दिए, ये भी पूछा जाता है UGC-NET में, तो ये दोनों जगह आते हैं। देन ऑक्सफोर्ड, जिन्होंने हिस्टोरिकल अप्रोच अपनाया, जॉन रॉल जिन्होंने कि एक तरह से रिवाइव किया पॉलिटिकल नॉर्मेटिव POLITICAL THEORY को, थ्योरी ऑफ जस्टिस लिख करके एक तरह से एक तरह से जीवन दिया उन्होंने नॉर्मेटिव POLITICAL THEORY को। रॉबर्ट नॉजिक जिन्होंने कि आपको पता है 1974 में स्टेट यूटोपिया एनार्की लिखा, एंड हार्बर्ट मार्क्यूज जर्मनी में एक अलग ही धारा चलाई, फोको, एंड ये सब बिल्कुल ऐसे बन गए जो कि फिर से जो है उन्होंने जिंदा कर दिया एक बार POLITICAL THEORY को। तो ये, ये जो डायकोटमी है और इसके जो थिंकर है उसको आपको याद रखना चाहिए। अब जो है, जो फाइनली मैं एक यदि कहूं तो ये भी एक फाइनल तो नहीं, एक और डिबेट हम लोग देखेंगे यूनिवर्सलिज्म और रिलेटिविज्म का, लेकिन उसके पहले क्लासिकल मॉडर्न POLITICAL THEORY का जो डिवाइड है उसको समझिए। POLITICAL THEORY का यदि आप इतिहास देखिएगा तो सबाइन कहते हैं कि कुछ बंच में POLITICAL THEORY बनी है। एक तो बना था क्लासिकल एरा में फोर्थ फिफ्थ सेंचुरी बीसी में, जहां पे सोक्रेट, प्लेटो, अरिस्टोटल और पूरे जो सोफिस्ट और अदर एपिक्यूरस इन सब जो थे वो ग्रीक के, मतलब कि एंशिएंट ग्रीक में जो है वो ग्रेट थिंकर्स आए, जो कि आगे जो है रोमन रिपब्लिक और मेडिवल पीरियड में भी वो चलता रहा किसी न किसी। इसको क्लासिकल पॉलिटिकल थिंकिंग कहते हैं। आपने फिफ्थ सेमेस्टर में सीपीपी जो पढ़ा था क्लासिकल पॉलिटिकल फिलोसफी, वो इसमें आता है। फिर आपने जो है सिक्स सेमेस्टर में जो मॉडर्न पॉलिटिकल फिलोसफी पढ़ा एमपीपी, उसमें इंग्लैंड उसका जो है बेस बना था और बाद में वेस्टर्न यूरोप, फ्रांस में भी, जर्मनी में भी 17 टू 19 सेंचुरी में जहां की हॉब्स आए। शुरुआत तो मैकियावेली से हुई इटली में, लेकिन Hobbes, Locke, Rousseau, Immanuel Kant, Hegel, Marx, Mill, Bentham, Hume, Burke, ये सब जो है उसमें आ गए, उसमें नीजे और इन सबको भी आप जोड़ सकते हैं। तो ये जो क्लासिकल वर्सेस मॉडर्न का जो एक डाइकोटमी है, उसमें classical political theory largely normative था, क्लोजर टू पॉलिटिकल फिलोसफी था, आइडियलिस्टिक था एंड हिस्टोरिकल था, जबकि मॉडर्न पॉलिटिकल फिलोसफी जो है स्टिल नॉर्मेटिव था। याद रखिए अभी नॉर्मेटिज्म खत्म नहीं हुई थी, but it adopted scientific and empirical approach to bring forth path breaking concept. इन्होंने जो है अब डेटा और ऑब्जर्वेशन को भी वैल्यू देना शुरू कर दिया, ये साइंटिफिक मेथड अपनाने लगे, इंपेरिकल अप्रोच अपनाने लगे, और इन्होंने पाथ ब्रेकिंग कॉन्सेप्ट दिया सेकुलरिज्म का, जो कि एकदम अलग था क्लासिकल से। यहाँ पे धर्म को जो है वो दुनियादारी से या दंड नीति से या गवर्नमेंट से या, या जो टेम्पोरल जो रूल होता है उसे अलग किया गया, चर्च एंड स्टेट को सेपरेट किया गया। लिबरलिज्म की एक मतलब समझिए वो धारा जो अभी भी मतलब लिबरलिज्म ही तो छाई हुई पूरी दुनिया में, वो उसी समय में निकली। मार्क्सिज्म जो अभी भी रिलेवेंट है वो निकली, सोशल कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी निकली, यूटिलिटेरियनिज्म बेंथम, बेंथम का निकला, नेशनलिज्म की जो कॉन्सेप्ट है वो वहीं से आई कि एक नेशन स्टेट होगा, अपना नेशन का अपना स्टेट, पॉलिटिकल कम्युनिटी होगा, वहां पे कल्चर और POLITICS को मिलाया गया। देन न्यू आइडिया भी उसी समय जो वैल्यूज थे, जस्टिस, राइट, इक्वलिटी, लिबर्टी, उसको नए तरीके से जो है वो एक सांचे में ढाला गया। ऑफ कोर्स उसको वेस्टर्न माना गया और वो पूरी दुनिया में लागू करने की कोशिश की गई। इन दोनों से हट करके आज के जमाने में यदि आप देखें 1950 से यदि आप स्टार्ट करें तो उसको कंटेम्प्रेरी POLITICAL THEORY कह सकते हैं। वो क्लियर इम्प्रिंट उसमें POLITICAL SCIENCE का दिखता है, मतलब कैसे जो है POLITICS का स्टडी साइंटिफिक वे में किया जा सकता है, जो POLITICAL SCIENCE है उसमें बिहेवियरल अप्रोच और लॉजिकल पॉजिटिविज्म झलकता है। लेकिन बहुत जल्द ही जैसा आपने देखा कि बैलेंस रिस्टोर किया गया फैक्ट और वैल्यू के बीच में, इंपेरिसिज्म और नॉर्मेटिविज्म के बीच में, पॉलिटिकल फिलोसफी और साइंस के बीच में सब में बैलेंस किया गया। अब यहाँ पे आप देखिए कि रॉल का थ्योरी ऑफ जस्टिस जो है वो ग्लोरियस एग्जाम्पल है balanced and synthesize approach to theorization of politics in contemporary era. मतलब कि यदि आप इसको देखिए तो वो एकदम एक एग्जाम्पल है कि कैसे आप इन सबको बैलेंस कर सकते हैं। एंड जो न्यू आइकन जो कंटेम्प्रेरी एरा में आया है, आना आर्डेंट हैं, जॉन रॉल हैं, माइकल फोको हैं, जुगन हार्बरमास हैं, ये सबको आप समझ सकते हैं कि ये सब आइकन हैं और इनके ही इर्द गिर्द जो है कंटेम्प्रेरी POLITICAL THEORY जो है वो घूम रही है। एंड थ्री पार्ट जो टेम्पोरल डिवीजन जो POLITICAL THEORY किया गया, टेम्पोरल डिवीजन है ना, ये तो टेम्पोरल मतलब कि टाइम में, classical, modern and contemporary, also denotes इसका इवोल्यूशन को भी डिनोट करता है टाइम में, from normative political philosophy to empirical, scientific and then to synthesize balanced contemporary form में कैसे इवॉल्व हुआ। तो इसको आप आगे बढ़ा के पूरा एक क्वेश्चन लिख सकते हैं। देन फाइनल डिबेट जो हम डिस्कशन करना चाहते हैं वो है यूनिवर्सलिज्म वर्सेस रिलेटिविज्म का डिबेट। ये क्या है इसको समझिए।
जो नॉर्मेटिव पॉलिटिकल वैल्यूज हैं, जस्टिस, राइट, इक्वलिटी, लिबर्टी, ये सब जो हैं दिए गए थे किनके द्वारा, जो पॉलिटिकल थिंकर वेस्टर्न वर्ल्ड में थे। ये सब आई मान लीजिए प्लेटो और एरिस्टोटल जो ग्रीक में थे और बाद में उसको पूरे जो मॉडर्न पॉलिटिकल थिंकर थे लॉक, हॉब्स, रूसो, इन कांत, इन सबने जो है उसको एक तरह का एक फ्रेम किया कि जस्टिस का ये मायने है, राइट्स का ये मायने है, इक्वलिटी इस तरह से दी जाएगी। लेकिन थर्ड वर्ल्ड के जितने थिंकर्स हैं और क्रिटिक हैं वो बिलीव करते हैं कि ये सारे जो इसके मायने दिए गए कि जस्टिस का क्या मायने है और कैसे जस्टिस किसी पॉलिटिकल किसी सोसाइटी में रियलाइज की जा सकती है, ये दोनों गाइडेड था world view and value system of west. वो एक अलग था, वो उनका अलग अपना नजरिया है दुनिया को देखने का, ये उनकी नजरिए का एक मीनिंग था, ये कोई यूनिवर्सली हर जगह लागू नहीं हो जाएगा। इसीलिए ये यूरोसेंट्रिक था और इथनोसेंट्रिक था। मतलब एग्जाम्पल लीजिए कि न्याय का क्या मायने है हिंदू सोसाइटी में बहुत अलग है। जैसे प्रोफेसर सेन कहते हैं, अमर्त्य सेन, कि न्याय के लिए संस्कृत में सत्रह वर्ड हैं, सेवनटीन वर्ड, मत्स्य न्याय से लेकर के नीति तक जो है न्याय के अंदर आता है। तो न्याय और नीति में क्या फर्क है ये भी संस्कृत में और हिंदू धर्म में काफी कुछ है। तो जस्टिस का जो मायने है वो हर सोसाइटी हर कल्चर में अलग-अलग है और हर सोसाइटी अपने तरीके से जस्टिस को इंश्योर करती है। लेकिन ये जो POLITICAL THEORY में ऐसा हुआ कि नहीं, जस्टिस का एक खास मायने है जो इंग्लैंड अमेरिका समझता है और उसको उसी ढंग से रियलाइज करना है इंडिया में भी, चाइना में भी और सीरिया में भी, उसी से सारी प्रॉब्लम आई जहां पे कि वेस्ट वर्सेस रेस्ट जो कहते हैं हंटिंगटन कि एक सिविलाइजेशनल क्लास जो है होने की कगार पे हम पहुंच गए, जहां पे कि ये जो वैल्यूज को जिस ढंग से पूरे यूनिवर्सल बनाने की कोशिश की गई जस्टिस और राइट्स के, इसको वेस्टर्न वर्ल्ड का कल्चरल हेजेमनी माना गया थर्ड वर्ल्ड पे, और कहा गया कि एक तरह का हमको बुली करने की कोशिश है। ह्यूमन राइट के नाम पे आपको पता है कि लड़ाई की गई है, इराक पे वॉर किया गया है, अदर गवर्नमेंट को धमकाया गया है, इकोनॉमिक सैंक्शंस दिया गया है। तो ये चीजों को जो है क्रिटिक क्रिटिसाइज की जाती है कि कोई भी जो पॉलिटिकल वैल्यू है वो यूनिवर्सल नहीं होते हैं, उनके जो मायने हैं वो एक पर्टिकुलर कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में ही उस मायने को आप समझ सकते हैं और वहां पे जो उसको रियलाइज करना होगा वो specific to that community society होगा। हर सोसाइटी अपने अपने अलग अलग तरीके से इन वैल्यूज को रियलाइज करती है, उन वैल्यू के मीनिंग ही जो है वो कंस्टिट्यूट होती है या इवॉल्व होती है उस सोसाइटी के कॉन्टेक्स्ट में, उसके कल्चर के कॉन्टेक्स्ट में। ये बात यहाँ पे आप पढ़ लीजिएगा, जो मैं कह रहा हूं वो इसी में लिखी हुई है।
आइए फाइनली इस टॉपिक से क्या प्रोबेबल प्रोबेबल क्वेश्चन हो सकते हैं उस पर एक नजर दौड़ाएं। क्वेश्चन जो है SOL के कुछ अवेलेबल हैं, IGNOU के बिल्कुल अवेलेबल हैं, लेकिन DU के अवेलेबल नहीं है, अदर यूनिवर्सिटी के मैंने देखे नहीं हैं। तो मेरे DU के स्टूडेंट को मैंने पहले भी आह्वान किया था, फिर से मैं एक बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि क्वेश्चन पेपर कहीं से भी निकालें और आप मुझे मेल करें, उससे जो है और ज्यादा आपको फायदा होगी इस तरह के लेक्चर में लूंगा। तो यहाँ पे यदि उस उन क्वेश्चन को देखें और जो थीम है उसके बेसिस पे ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जा सकता है, what is POLITICAL THEORY, ये मैंने समझाया है, and how is it related to philosophy and science, इस पे भी डिस्कशन हुई है। What are the major debates in POLITICAL THEORY, ये जो तीन चार डिबेट मैंने आपको बताया उसको लिखना है। Trace the evolution of POLITICAL THEORY from classical to modern and contemporary era, इस पे भी एक स्लाइड हमने डिस्कस किया, आप उसको फैला सकते हैं। What is POLITICAL THEORY, discuss its nature and scope, तो ये तो हम लोगों ने बहुत डिटेल में डिस्कस किया। And discuss the relation between POLITICAL THEORY and POLITICAL SCIENCE. एक क्वेश्चन जो मैं यहाँ नहीं लिख रहा हूँ, ये SOL में पूछा गया था कि what is political judgement and how that is imperative in POLITICAL THEORY. वो शायद उसको इस तरह समझिए, पॉलिटिकल जजमेंट को आप नॉर्मेटिव जजमेंट बोलिए, वैल्यू जजमेंट बोलिए, मतलब कैसे नॉर्मेटिविज्म और इवैल्यूएटिव अप्रोच, मतलब कि जहां वैल्यू जजमेंटल हो जाते हैं या पॉलिटिकल वैल्यू के जजमेंट करते हैं, वो कैसे इंपेरेटिव है, इनबिल्ट है POLITICAL THEORY में। वो क्वेश्चन वहीं आपको ले जाएगा कि कैसे POLITICAL THEORY जो है बहुत नॉर्मेटिविज्म से जुड़ा हुआ है, एनालिटिक फिलोसफी से जुड़ा हुआ है, इस बात से जुड़ा हुआ है कि पॉलिटिकल या सोशियो पॉलिटिकल अरेंजमेंट कौन अच्छा है, कौन बुरा है और क्या होना चाहिए। तो उस पे नॉर्मेटिव वर्सेस इंपेरिकल डिबेट पे वो क्वेश्चन चला जाता है। So this these are the probable questions. So dear students, ये एक बहुत लंबा डिस्कशन है, आ, लेकिन फिर भी मुझे आशा है कि मैंने, मुझे हैप्पी मैं फील कर रहा हूं कि इसको सवा घंटे से भी कम में मैंने इसको रैप अप किया है। वैसे ये दो घंटे का लेक्चर हो सकता था। रेफरेंस बहुत गौर से आप देखिएगा, बुक मेरे अनुसार से ये बुक आपको जरूर पढ़ना चाहिए। किंडल वर्जन जो है अवेलेबल है मात्र साढ़े चार सौ रुपये में, आप ले लीजिए। वैसे पांच हजार की बुक है। और मैं अभी अपने स्टूडेंट को बोलूंगा अधिक से अधिक आप किंडल पे पढ़ना शुरू कीजिए, मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लीजिए एंड्रॉइड से किंडल की और उस पर पढ़िए। ओपी गौबा की बुक मैंने पढ़ी नहीं है, मैंने इस पे बैगनी से या वायलेट से कलर से दिया जिसको मैंने पढ़ा है, लेकिन ये बुक भी अच्छी है, इसको मैंने पढ़ा था आपके अंडर ग्रेजुएट के लिए। देन ऑनलाइन रिसोर्स मैंने का, काफी सारे लिए हैं। IGNOU की जो स्टडी मटेरियल है POLITICAL THEORY पर बहुत अच्छी है, आप इसको जरूर पढ़ लीजिए। IGNOU की मटेरियल का मैं फैन हूं एक तरह से। और मैं जे स्टोर पे जो जर्नल आर्टिकल है उसको मैंने काफी पढ़ा है, आप देख सकते हैं। उसमें मैंने सबाइन को पढ़ा, रॉबर्ट दहल को पढ़ा, मिस्टर राठौर को पढ़ा, और ये भी आर्टिकल काफी अच्छा है। तो इससे बहुत आपको ज्ञान मिलेगा, इस तरह के आर्टिकल आप पढ़ेंगे और पढ़ सकते हैं। और मैंने अपनी ही वीडियो को देखा, मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छी तरीके से बनी हुई ये तीन वीडियो मैंने इसका लिंक दिया है। तो एक आपको पता है कि मैं रिसर्च करता हूं, तो मैंने रिसर्च करके आपके लिए बनाया है। Thank you very much.
And thanks for watching. आप जो है गाइड जो है वो इस पे ले सकते हैं यदि आप UGC-NET की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी एग्जामिनेशन की, और इस साल में फिर उसको रिवाइज करके भी हम लाएंगे। एंड ऑल द बेस्ट। आप वेबसाइट है, ईमेल है, ट्विटर है, टेलीग्राम चैनल है, आप जुड़िए। और एक बात मैं बोलूंगा कि मैं पूरे एमए को तो कवर नहीं कर पाऊंगा क्योंकि इतनी सारी चीजें हैंड में है, ह्यूमन लिमिटेशन है, लेकिन मैं वादा करता हूं कि जितने इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपको शुरू करने के लिए मैं डेफिनेटली टाइम टू टाइम जो है लेकर के आएंगे। नेक्स्ट टॉपिक में भी हम POWER को समझने की कोशिश करेंगे। So I am very happy कि मैं अपने पुराने स्टूडेंट जो 2018 से मेरे साथ हैं, मैं उनको एमए में भी हेल्प कर रहा हूं। So see you again very soon, bye. In between आप UGC-NET और इन सब के क्वेश्चन को भी देखिए। बाय।